ब्यूटेनल, प्रोपेनल, ये कार्बल्डिहाइड कहाँ से आ गया सर? आएगा जब हमारे पास compound. The most important reaction of this chapter is aldol condensation reaction. Phthalimide, थैली वाला थैलीमाइड और थैला वाला थैलामाइड। यस हेलो नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप सब? माई सेल्फ सुमित, आपका प्यारा केमिस्ट्री फैकल्टी। दोस्तों आज हम बात करें class 12 के अंदर aldehyde, ketones and carboxylic acid के बारे में। इससे पहले हम बात कर चुके हैं अल्कोहल, फिनॉल, ईथर्स के बारे में, और उससे पहले हम बात कर चुके हैं बच्चों हेलो एल्केन्स और हेलो एरीन्स के बारे में। So this was your third chapter of organic chemistry, that is aldehydes, ketones and carboxylic acid. साथ में ही आपको मिलेंगे बच्चों notes which you can download from the description box. अब इस चैप्टर में बच्चों क्या क्या पढ़ना है सारी बातों को हम चेक करते हुए आगे चलते हैं, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको जैसे पता है कि चैप्टर बहुत लेंदी है, लेंदी इन द सेंस कि इसमें नेम रिएक्शंस थोड़े से ज्यादा हैं और कुछ टेस्ट वगैरह भी इसमें है। टॉलेंस टेस्ट क्या होता है, ठीक है, फेलिंग सोल्यूशन क्या होता है अपने पास, और कुछ नेम रिएक्शंस भी हैं। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट नेम रिएक्शन इसी चैप्टर में अपने पास है। कौन कौन सी है वो? अल्डोल रिएक्शन, कैनिजेरो रिएक्शन, दो तीन और भी हैं, उसको देख लेंगे। लेकिन इसमें मेन जो पर्पस आपका है बेटा कि आप थोड़ा सा जो नेम रिएक्शंस हैं वहां कुछ अगर मैकेनिज्म है तो उसको आप जरूर से जाने बच्चा। जैसे अल्डोल रिएक्शन का जो मैकेनिज्म है या उसका जो स्टेप है वो exam में जरूर से आता है, ठीक है। बाकी most of the name reactions आपको as as a fact, as a simple आपको उसको याद ही करना पड़ता है, उसमें ऐसा कुछ है नहीं। तो कोशिश करूंगा कि इस वीडियो में सारी बातें मैं कवर कर दूं और आपको इस वीडियो के बाद इस चैप्टर की दोबारा से NCERT या कुछ भी देखने की जरूरत ना पड़े, ठीक है। बस आपको एक काम करना है कि आपको अच्छे तरीके से बैठ के इत्मीनान से इस वीडियो को ऑब्जर्व करना है। धीरे धीरे कंसेप्ट को मैं अनफोल्ड करने वाला हूं, बिकॉज एकदम से सारी बातें नहीं बता दूंगा कि सर एकदम से बताइए। धीरे धीरे जब अपने आप उस, उस, उस बात का लॉजिक आपको चैप्टर के बीच में या एंड में मिलता रहेगा, बिकॉज चीजें लिंक है। मैंने पहले भी कहा हमेशा कि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में कुछ बात आपने अभी पढ़ी तो उसका लॉजिक हो सकता है थोड़ी देर बाद आ रहा हो कि सर अच्छा ये बनेगा इस प्रकार से। थोड़ा सा हम चीज़ों को लिंक करेंगे, जो हमने पहले पढ़ा था उसको भी लिंक करेंगे इस चैप्टर से, ताकि आप उस चीज़ों को बेटा कनेक्ट कर सको, ठीक है। चलिए तो <clears throat> कंटेंट क्या बच्चों इसके अंदर? कंटेंट तो भी आप जानते हो भाई, समझदार हो ही चुके हो कि अल्डिहाइड्स के बारे में पढ़ना है, कीटोन्स के बारे में पढ़ना है, उसके बाद कार्बोक्सिलिक एसिड के बारे में पढ़ना है। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में सबसे पहला काम होता है बच्चा उस कंपाउंड का नोमेनक्लेचर, कि अल्डिहाइड्स की नेमिंग कैसे की जाती है, कार्बोक्सिलिक एसिड की नेमिंग कैसे की जाती है और कीटोन्स का नोमेनक्लेचर कैसे किया जाता है। बेसिक पार्ट क्लास इलेवेंथ वाले लेवल पे, उसको मैं थोड़ा सा ब्रीफ कर दूंगा आपको। देन उसके बाद बेटा हमेशा उस कंपाउंड की पहले प्रिपरेशन की जाती है कि अल्डिहाइड्स बनाने के तरीके बताइए आप, तो उसमें चार से पांच तरीके होंगे, उनको पढ़ेंगे। अल्डिहाइड्स बना लिया आपने, अब हम बनाएंगे कीटोन, यानी कि पहले आपने कंपाउंड को प्रिपेयर कर लिया, aldehydes as well as ketones. अब दोनों में फर्क क्या है, दोनों में डिफरेंशिएशन क्या है, दोनों को कैसे हम डिफरेंशिएट करेंगे, या दोनों की केमिकल रिएक्शन कौन कौन सी अपने पास है। अल्डोल होगी, कैनिजेरो होगी, they are the chemical reactions, या फिर न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन भी इनके केमिकल, बहुत बड़ी केमिकल रिएक्शन इनके पास है।
उन सब के मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ। Then and में बच्चा आपका आएगा कार्बोक्सिलिक एसिड, वो अलग से उसका एक पार्ट है कार्बोक्सिलिक एसिड्स का कि कैसे बनाए जाते हैं और उनकी एकाध केमिकल प्रॉपर्टीज एक रिएक्शंस गिवन है अपने पास। एक छोटा सा आपको हुक दे रहा हूं कि इस चैप्टर में जो रिएक्शंस हैं वो कन्वर्जन्स में बहुत काम आते हैं। जैसे exam में आपका जो क्वेश्चन बनता है ना कि इससे ये कन्वर्ट कीजिए या इसमें से ये बनाइए, तो कन्वर्जन के लिए आपको इस चैप्टर का बेटा रिएक्शन बहुत अच्छे से आपको आना चाहिए, चाहे वो नेम रिएक्शन हो चाहे वो कोई टेस्ट हो, वो आपको अच्छे से पता होना चाहिए, ठीक है। तो पहले ब्रीफ कर दिया मैंने ताकि आपको चैप्टर के अंदर या वैसे भी कोई डाउट ना रहे। तो भाई सबसे पहले हम बात करेंगे बच्चों नोमेनक्लेचर के बारे में, जैसे मैंने कहा आपको। Then बेटा हम प्रिपरेशन की बात करेंगे कि अल्डिहाइड्स या कीटोन्स की तरीके कौन कौन से बनाने के, प्रिपेयर करने के अपने पास, ठीक है। उसमें कुछ नेम रिएक्शंस भी हैं, जैसे अल्डिहाइड में we have Rosenmund reduction, we have Stephen reduction, ठीक है, वी हैव इटार्ड रिएक्शन। तो दो तीन रिएक्शन तो मैंने आपको फ्रंट में बता दी, आगे देखोगे तो और भी आ जाएंगे अपने पास। तो ये सब नेम रिएक्शंस हैं, प्रॉपर्टीज भी इनकी होती हैं कुछ ना कुछ, तो आपको याद करना पड़ेगा। सिमिलरली बच्चा फिर हम बात करें कीटोन्स के बारे में कि कीटोन्स का तरीका कौन सा बनाने का, कुछ खास उसके अंदर वैसे है नहीं। देन आपका आएगा बेटा यहाँ से, ये काफी इंपॉर्टेंट पार्ट है chemical properties of aldehyde and ketones. इसमें एक chemical property that is nucleophilic addition काफी इंपॉर्टेंट है। हमने हेलो एल्केन्स में बात की थी न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन के बारे में, S N one S N two के बारे में, कि एक ग्रुप आएगा एक लीव कर जाएगा। इस केस में ऐसा नहीं है इस चैप्टर के अंदर। इस चैप्टर में बेटा कोई लिविंग ग्रुप नहीं है, इसमें सिर्फ एक न्यूक्लियोफाइल आएगा और वह sp2 carbon पे ऐड हो जाएगा। क्योंकि आपका कार्बन sp2 रहेगा तो उस पर ऐड होने के बाद वो sp3 में कन्वर्ट हो जाएगा। So there is no requirement of a leaving group in this case in nucleophilic addition reaction. तो अल्डिहाइड कीटोन के बेटा बहुत क्लासिक रिएक्शन है न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन, एक केमिकल रिएक्शन बेटा उसके पास है। तो ये हमारे थोड़ा सा बेटा रेलेवेंट रहेगा यहाँ से। देन फिर हम बात करेंगे बच्चों कार्बोक्सिलिक एसिड के बारे में, प्रिपरेशन एंड प्रॉपर्टीज के बारे में, ठीक है। और बीच बीच में ही कुछ क्वेश्चंस आपके आते रहेंगे जो आपके NCERT के हैं या प्रीवियस क्वेश्चंस में आ चुके हैं। चलिए बच्चों सबसे पहले बात करते हैं बेसिक के बारे में रिगार्डिंग नोमेनक्लेचर, कि भाई अगर अल्डिहाइड अपने पास है, कीटोन अपने पास है, तो उसका नाम कैसे करते हैं। कुछ स्ट्रक्चर्स मैंने बना रखे हैं, लेकिन कोशिश करते हैं थोड़ा सा बेसिक से समझने की बच्चा, ठीक है। अब थोड़ा सा हम फोकस कीजिएगा तो आप समझ जाओगे। नोमेनक्लेचर आपको पता होना चाहिए कि सफिक्स क्या होता है, प्रीफिक्स क्या होता है, और कीटोन वगैरह में सफिक्स कौन सा कब इस्तेमाल करेंगे, प्रीफिक्स कौन सा कब इस्तेमाल करेंगे, या अल्डिहाइड वगैरह के अंदर बच्चों। तो बेटा सबसे पहले मैं बात करता हूं प्रायोरिटी के बारे में। तो बच्चा अगर हम बात करें कि सर अल्डिहाइड और कीटोन में से किसका सीनियरिटी ज्यादा है, कौन प्रायोरिटी वाइज सीनियर ग्रुप है, बड़ा ग्रुप है, तो बेटा aldehyde is senior than your ketone, पहली बात तो ये।
Because जो फंक्शनल ग्रुप होते हैं बेटा अपने पास, उनका एक सीनियरिटी ऑर्डर होता है। जैसे सबसे सीनियर कौन है? सबसे सीनियर आपके पास है Carboxylic एसिड, दूसरे में कौन आता है? सल्फोनिक एसिड। तो वो सीनियरिटी ऑर्डर बेटा आपको थोड़ा सा ध्यान होना चाहिए। तो उसी सीनियरिटी ऑर्डर में टॉप पे Carboxylic एसिड है, लेकिन उसके बाद हम इन दोनों की बात करेंगे तो अल्डिहाइड के नीचे कीटोन आता है। यानी कि अगर एक कंपाउंड में अल्डिहाइड भी गिवन है, कीटोन भी गिवन है, तो अल्डिहाइड को मेन ग्रुप माना जाएगा और कीटोन आपका एज अ सब्स्टिट्यूएंट वहाँ काम कर रहा होगा। ये मतलब होता है सीनियरिटी या जूनियर होने का। चलिए बच्चों, यानी कि बेटा aldehyde is more senior than ketone, पहला कंसेप्ट सीनियरिटी। Because अक्सर देखा है मैंने बच्चों को कि थोड़ा सा यहाँ पे वो आईयूपीएसी में चक्कर खा जाते हैं कि सर कीटोन था, अल्डिहाइड था, उसका नाम कैसे कर दिया आपने। थोड़ा सा अगर आप यहाँ ध्यान दे लेंगे तो चैप्टर के अंदर जो टर्म्स मैं बार बार यूज करने वाला हूँ वहाँ आपको डिफिकल्टी नहीं होने वाली, ठीक है। चलिए <clears throat> तो पहली बात तो ये होगी। अब पकड़ते हैं बेटा अपने अल्डिहाइड को। पहले पकड़ लेते हैं बच्चों अपना अल्डिहाइड को। तो बेटा अल्डिहाइड कुछ दिखने में तो ऐसा होता है, it is a terminal group, हमेशा कार्बन चेन के एंड में आता है इस प्रकार से। ऐसे लिख लीजिए ओपन करके या क्लोज करके, क्या लिखा जाएगा इसको, सी एच ओ, ठीक। अब इसका सफिक्स क्या है, इसका प्रीफिक्स क्या है, सारी बातें आपके सामने आ जाएँगी। तो ये तो ग्रुप का ग्रुप है अपने पास, ये ग्रुप का पहचान है, केमिकल फॉर्मूला आपके पास ग्रुप का आ चुका है। चलिए सी डबल बॉन्ड ओ एच या सी एच ओ। सिंपलेस्ट, अगर मैं आपसे बोलूँ सिंपलेस्ट अल्डिहाइड कौन सा है, तो आप बोलेंगे sir H C H O. H C H O, इसका नाम क्या है, फॉर्मल्डिहाइड। इसका नाम क्या बेटा जी, फॉर्मल्डिहाइड। फॉर्मल्डिहाइड इसका को, इसका कॉमन नेम है अपने पास। और इसका आईयूपीएसी नाम क्या हो जाएगा, एक कार्बन के लिए क्या बोलेंगे, मिथेनल बोलेंगे, मिथेनल। अब यहाँ से हमने एक, एक बात पकड़ ली कि अल्डिहाइड्स के अंदर बेटा जो सफिक्स आता है वो अल आता है। क्या आता है बेटा, सफिक्स अल आता है। यानी कि अगर आपके पास अल्डिहाइड ग्रुप रहेंगे which will work as a senior group और अ फंक्शनल ग्रुप, तो उसमें सफिक्स इस्तेमाल किया जाएगा, that will be al, propanal, butanal, methanal, इस प्रकार से, ठीक है। तो यानी कि अगर मैं आपसे कहूँ कि अल्डिहाइड्स के लिए सफिक्स क्या हो जाएगा, तो इसके दो सफिक्स आपके सामने आ सकते हैं। पहला हो जाएगा अल, दूसरा हो जाएगा कार्बल्डिहाइड। पहले वाले का सबको पता होता है, आजकल exam में दूसरा वाला आ रहा है जहाँ बच्चे चक्कर खा जाते हैं कि सर ये कार्बल्डिहाइड कब लगा दिया आपने, हमने तो अल सुना था, ब्यूटेनल, प्रोपेनल, ये कार्बल्डिहाइड कहाँ से आ गया सर? आएगा जब हमारे पास कंपाउंड साइक्लिक हो जाते हैं। वो साइक्लिक कंपाउंड में उसका सी एच ओ वाला कार्बन काउंटेबल नहीं है। सारी बातें बताऊं, ध्यान दीजिएगा। देखो बेटा ये कार्बन है, बोलो हाँ ये ना, अगर ये कार्बन काउंटेबल है, अगर ये कार्बन मेन चेन का पार्ट है, काउंटेबल है, तो फिर आएगा अल।
जैसे मैंने बोला कि यहाँ पे एक कार्बन है और वो काउंटेबल था बिकॉज ग्रुप का कार्बन है वो, तो उसका नाम क्या आ गया, मिथेनल। किसी वजह से अगर आप उस कार्बन को, जो ग्रुप का कार्बन है, जो अल्डिहाइड कार्बन है, उसको काउंट नहीं कर पाते, मेन चेन का पार्ट नहीं बना पाते, तो उस केस में चूंकि वो काउंटेबल नहीं है, आपने काउंट तो नहीं किया ना, उसका कार्बन की संख्या आपने जोड़ी मेन ग्रुप के अंदर, मेन, अ, कार्बन चेन के अंदर, तो फिर उसको कार्बल्डिहाइड बोला जाएगा। पर सर ऐसे पॉसिबिलिटी है क्या कि वो कार्बन काउंटेबल ना हो? है बच्चा possibility. For example, for example अगर आपके पास ये कंपाउंड है सी एच ओ, अब ये तो साइक्लोहेक्सेन है और ये सी एच ओ, तो इसमें जो साइक्लोहेक्सेन है ना, ये आपकी मेन कार्बन चेन है। अब ऐसा तो हो नहीं सकता कि sir one two three four five six seven, ऐसे नंबरिंग नहीं करते कि ओपन चेन की नंबरिंग आपने क्लोज चेन से, रिंग से साथ में करके जोड़ के कर दिया, ऐसा नहीं होता बेटा। क्योंकि सी एच ओ रिंग से, रिंग से जुड़ा हुआ है बेटा डायरेक्टली, तो this will be the main carbon chain. लेकिन इस मेन कार्बन चेन में छह कार्बन है, उसमें सी एच ओ आपने काउंट नहीं किया ना, वो हो सकता है इस केस में। तो नाम तो सर उसका आएगा ही, हाँ नाम आएगा उसका, तो नाम क्या हो जाएगा, साइक्लोहेक्सेन कार्बल्डिहाइड। अगर काउंट कर पाते, नंबरिंग कर पाते तो पीछे अल आता। क्वेश्चन करेंगे क्लैरिटी आ जाएगी, ठीक है बच्चा। ये लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है वाला, अक्सर थोड़ा सा बच्चे यहाँ पे कंफ्यूज बेटा हो जाते हैं, ठीक है। प्रीफिक्स क्या रहेगा सर इसका? प्रीफिक्स का कब इस्तेमाल करते हैं? जब अल्डिहाइड से बड़ा ग्रुप कोई आ जाए तब इसका प्रीफिक्स इस्तेमाल करेंगे। प्रीफिक्स माने कि अब इसके औकात एक सिंपल ग्रुप जैसे हो चुकी है, it will be, it will be, uh, treated as a simple substituent, it will become a simple substituent, उसको तब उसका बेटा प्रीफिक्स इस्तेमाल किया जाता है। तो इसका प्रीफिक्स कौन सा रहेगा अपने पास? इसका प्रीफिक्स बेटा आप यूज कर सकते हैं ऑक्सो। क्या यूज कर सकते हैं बेटा? ऑक्सो। और यही प्रीफिक्स आपके कीटोन का भी हो सकता है, दोनों के लिए हम ऑलमोस्ट सेम प्रीफिक्स इस्तेमाल करते हैं। अब दो तीन बातें सुन लो कीटोन के बारे में भी, ताकि क्वेश्चन करेंगे तो एक साथ हम कर लेंगे, ठीक है। अब यहाँ कीटोन के बारे में दो तीन बातें सुन लो बेटा आप। कीटोन बेटा दिखने में कैसा होता है? कुछ ऐसा। तो सर कीटोन का कार्बन में काउंटेबल नहीं होगा, इसकी पॉसिबिलिटी नहीं है, बिकॉज हमेशा कार्बन चेन के बीच में आता है। इस तरफ भी कार्बन चेन रहेगी, इस तरफ भी कार्बन चेन रहेगी, so it will be countable, it will be countable. तो इसमें ये कार्बन काउंट होगा नहीं होगा वो इश्यू आपको नहीं आएगा। तो इसका सफिक्स क्या हो जाएगा? ऑन, प्रोपेनॉन, ब्यूटेनॉन, याद आ रहा है कुछ? यस। प्रीफिक्स क्या हो जाएगा? प्रीफिक्स क्या हो जाएगा? प्रीफिक्स में बेटा या तो उसको आप कीटो बोलेंगे अगर कीटो बोलना पसंद ना हो तो ऑक्सो बोलेंगे। तो सर मुझे कैसे पता कि ये वाला ऑक्सो कीटोन का था या वो वाला ऑक्सो अल्डिहाइड का था? अभी जस्ट क्वेश्चन करने वाले वो क्वेश्चन NCERT का एक्चुअली, इसलिए बता रहा हूं मैं कि आपको ऑक्सो कि सर वो ऑक्सो कीटोन के लिए यूज किया था मैंने या अल्डिहाइड के लिए यूज किया था, अभी आपको क्लैरिटी आ जाएगी। तो ये मैंने आपको सिखाया बच्चा कि <clears throat> आपने सफिक्स और प्रीफिक्स क्या रहेंगे in case of aldehyde and ketones. अब आइए थोड़ा सा आगे मूव करते हैं, कुछ एग्जाम्पल्स की बच्चा बात करते हैं। <clears throat> ये देखिए बच्चा, इनका नाम करते हैं बेटा, कितने कार्बन है सर? वन टू, दो कार्बन है अपने पास, वो कार्बन काउंटेबल है, कोई दिक्कत नहीं है। कौन सा ग्रुप है? अल्डिहाइड ग्रुप है। दो के लिए क्या बोलते हैं? इथ, इथेनल हो जाएगा। इसका नाम क्या हो जाएगा? इथेनल। ठीक है, चलिए पहला तो ठीक है। दूसरा, दूसरे में पहले ग्रुप पहचान लीजिए आप कि कौन सा ग्रुप अवेलेबल है। सर इसके अंदर भी अपने पास अल्डिहाइड आ रहा है, इसके अंदर भी अपने पास अच्छा अल्डिहाइड आ रहा है। क्या वो कार्बन काउंटेबल है? जी हाँ, आराम से काउंट कीजिए, one two three four five six seven. Four पे ब्रोमो बच्चा, थ्री पे मिथाइल है, फोर ब्रोमो थ्री मिथाइल, नाम तो आप कर ही देंगे बाकी, तो इसका नाम क्या हो जाएगा? फोर ब्रोमो, अल्फाबेटिकली हम चल रहे हैं, ब्रोमो का भी पहले आएगा, three methyl, four bromo three methyl, कितने कार्बन है? एक दो तीन चार पांच छह सात, सात माने हेप्टेनल, हेप्टेनल, डन। अब इस पे आ जाइए, देखिए ये अभी हमने किया भी था इससे पहले, ये वाला। अब इसमें अगेन देखो ध्यान से आप, one two three four five six, तो इट इज साइक्लोहेक्सेन और ये सी एच ओ बाहर है, तो ये हमारा प्रिंसिपल चेन बन जाएगी cyclohexane, ring will become your main carbon chain. तो उसका नाम क्या हो जाएगा? साइक्लोहेक्सेन कार्बल्डिहाइड, जो कि कार्बल्डिहाइड मतलब सफिक्स, सफिक्स माने जो नाम के एंड में आता है। तो इस बार अल नहीं आने वाला कि साइक्लोहेक्सेनल कुछ बोल दूं, नहीं, उसकी यहाँ एस एच पॉसिबिलिटी बेटा नहीं है। तो उसका नाम क्या हो जाएगा? Cyclohexane carbaldehyde, cyclohexane carbaldehyde. Because इस बार हमने सी एच ओ का कार्बन काउंट नहीं किया, तो उस कार्बल्डिहाइड में वो कार्बन काउंटेबल हो रहा है, इसलिए सफिक्स चेंज किया मैंने, ठीक है। अब नेक्स्ट <clears throat> इस पे ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा, इस पे फोर्थ वाले पे, ये पांच क्वेश्चन, ये सारे सारे क्वेश्चन बेटा आपके NCERT के ही हैं। क्वेश्चन कम करो लेकिन क्वालिटी ऑफ क्वेश्चन आपका अच्छे होने चाहिए, यानी कि बहुत बेसिक क्वेश्चन आपने पचास कर लिए फायदा नहीं है, तो डिफरेंट क्वेश्चन करो आप हमेशा, ठीक है। चलिए अब इसमें क्या सीखेंगे आप कि सर इसमें कीटोन है अपने पास, ये रहा, और बेटा यहाँ पे अपने पास अल्डिहाइड भी है, तो मैंने क्या कहा था, कीटोन और अल्डिहाइड में सीनियर कौन है? सर सीनियर अपने पास अल्डिहाइड है। अगर ये सीनियर है तो ये क्या बन गया? Junior. It will become a simple substituent. और जो सिंपल हो जाता है उसका तो प्रीफिक्स इस्तेमाल करते हैं, प्रीफिक्स माने जो नाम के आगे आता है। ठीक है सर, तो नंबरिंग करें पहले। जी हाँ, नंबरिंग कर लेते हैं पहले sir. One two three four five. Three पे क्या आएगा? ऑक्सो। कीटोन है ना बेटा अपने पास, सो थ्री पे क्या आएगा? ऑक्सो आ जाएगा। तो कितने? एक दो तीन चार पांच, थ्री ऑक्सो पेंटेनल। इसका नाम क्या हो जाएगा बेटा? थ्री ऑक्सो पेंटेनल। देखो इस बार कार्बन काउंट कर पा रहे हैं सी एच ओ वाला। समझ आया कि ये वाला ऑक्सो किसका है? कीटोन का ऑक्सो है। डाउट कब आता है? जब हमको ये नहीं पता हो कि सीनियर कौन सा है। अब मुझे इतना पता है कि अल्डिहाइड सीनियर है, तो अल्डिहाइड का जो बेटा अल है वो तो आ रहा है, तो ये वाला ऑक्सो पक्का से कीटोन वाला होगा। Because अगर यहां भी अल्डिहाइड होता उसकी पॉसिबिलिटी नहीं है, because aldehyde में एक एच चाहिए, वो हमेशा चेन के एंड में आता है, बीच में नहीं आ सकता। ये फिफ्थ क्वेश्चन, ये भी आपके NCERT का बेटा एग्जाम्पल है, मतलब टेक्स्ट में गिवन है, काफी इंपॉर्टेंट है ये। अब देखो ध्यान से, C H two C H C H two C H O C H O C H O, इसमें बेटा तीन सी एच ओ हैं, इसमें तीन सी एच ओ ग्रुप हैं। अब देखो ध्यान से, मैं अगर मैं नंबरिंग करता हूं, देखो ध्यान से, वन टू थ्री फोर, दूसरा one two three four five, या फिर वन टू थ्री फोर। आप कहेंगे सर स्ट्रेट चेन में ज्यादा कार्बन आ रहे हैं, उसको नंबरिंग कर लीजिए, लेकिन इशू क्या है बच्चा, अगर मैं कुछ भी कर रहा हूं, मैं कोई भी चेन उठा रहा हूं, एक सी एच ओ बाहर जा रहा है, एक सी एच ओ का मौका ही नहीं मिल रहा पार्टिसिपेट करने का। अगर मैं इस सी एच ओ को हटा दूंगा तो ये दोनों पिक्चर में आ जाएंगे, क्योंकि ये काउंटेबल नहीं होगा, और जो काउंटेबल नहीं है उसके लिए कार्बल्डिहाइड इस्तेमाल करना पड़ेगा, because तीनों की प्रायोरिटी सेम है, तीनों ही सी एच ओ है। ऐसा तो है नहीं कि वो जूनियर ये सीनियर है, नहीं, आप कुछ भी करेंगे एक सी एच ओ बाहर रह जाएगा। दिक्कत वाली बात है सर ये तो। तो एक काम करते हैं, तीनों सी एच ओ को बाहर छोड़ देते हैं। क्यों उस झगड़े में आना भाई बिना बात के, तुम एक को लेके आओगे दो रह जाएंगे बाहर, दो को लेके आओगे फिर एक रह जाएगा बाहर, तो किसको बाहर रखोगे सी एच ओ, किसको, किस सी एच ओ को आप अंदर रखेंगे, डिफिकल्टी है। तो ऐसे केस में क्या करना होता है, अगर कुछ ना कर पाए तो तीनों सी एच ओ को नंबरिंग नहीं करने वाले, तीनों सी एच ओ को कार्बन चेन से बाहर कर दो। अच्छा हाँ, one two three, one two three या वन टू थ्री, बस वन पे सी एच ओ, टू पे सी एच ओ, थ्री पे सी एच ओ। मैंने किसी सी एच ओ को नंबरिंग नहीं की है, तो तीनों ही सी एच ओ का कार्बन काउंटेबल नहीं है मेन चेन में, तो तीनों का सफिक्स कार्बल्डिहाइड इस्तेमाल किया जाएगा। तीन कार्बन का नाम क्या होता है? प्रोपेन, तो उसका नाम क्या हो जाएगा? प्रोपेन।
अच्छा आगे आगे वन पे, टू पे, थ्री पे, प्रोपेन one comma two comma three कितने, तीन है, ट्राई कार्बल्डिहाइड। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से बेटा ये क्वेश्चन कई बार exam में आ जाते हैं, अगर सिंगल मार्कर आएगा तो मेरे पास, ठीक है। ऐसा तो है नहीं कि नेमिंग के बहुत क्वेश्चन आते हैं, एक क्वेश्चन नेमिंग का आता है तो ट्राई करना कि वो NCERT का आपसे बन जाए, सारे NCERT के ही हैं, ठीक है। तो ये वाला थोड़ा सा इंपॉर्टेंट, इस पर आप ध्यान दीजिएगा। I hope आपके जो नेमिंग के डाउट्स होंगे या रहे होंगे खत्म हो गए होंगे, ठीक है। चलिए, और ये बच्चा आपके NCERT में टेबल भी है नेमिंग का, नॉमेनक्लेचर का, आप चाहो तो यहाँ से भी कुछ नाम रेफर कर सकते हैं। हालाँकि जरूरत नहीं है, अगर आपको जित-, जितनी बातें मैंने बताई हैं उतनी बातें आ गई हैं तो स्टिल कुछ बातों अगर आपको रिवाइज करना है, कुछ बातों अगर आप चाहते हैं कि सर मुझे कुछ बातें और पता हो, तो यहाँ देख लो बच्चा, जैसे कुछ कॉमन नेम, कुछ कॉमन नेम बेटा, इसको क्या बोलते हैं सर, ये तो एसीटोन है, जी हाँ। इसको क्या बोलते हैं, ये benzene C O C H three, इसका नाम क्या बेटा, इसका कॉमन नेम क्या है, एसिटोफिनोन। ये काफी इंपॉर्टेंट कॉमन नेम है, आपके सामने आते रहेंगे बेटा, एसिटोफिनोन। अगर दोनों तरफ बेंजीन आ जाए तो P H C O P H, इसका नाम क्या हो जाएगा, बेंजोफिनोन, तो बेटा इसका नाम हो जाएगा बेंजोफिनोन। तो एक बस दो तीन कॉमन नेम आप ध्यान रखिएगा, क्योंकि exam में सीधा पूछ लेता है कि बेंजोफिनोन से ये कन्वर्ट करके दिखाइए, तो बच्चों को पता नहीं कि बेंजोफिनोन क्या है, अटक गया, तीन मार्क्स से सवाल गया आपका, फंस जाता है वो उस तरफ जाके ना, इस तरीके से। तो ये आपको कुछ कॉमन नेम पता होना चाहिए, बाकी exam में या जो आपके सामने आते रहेंगे आप देखते रहिएगा ध्यान से, ठीक है। अब चलते हैं भाई प्रिपरेशन की तरफ कि कैसे अल्डिहाइड या कीटोन्स को प्रिपेयर किया जाएगा बच्चों लैब के अंदर या इंडस्ट्री के अंदर, ठीक है। चलिए तो बेटा पहला मेथड है सस्ता और टिकाऊ, जो हम पहले भी कर चुके हैं अल्कोहल फिनोल ईथर्स के अंदर बाय ऑक्सीडेशन ऑफ अल्कोहल, कि अल्कोहल के ऑक्सीडेशन से मिल सकता है आपको अल्डिहाइड या कीटोन, डिपेंडिंग कि आप यूज करेंगे माइल्ड या weaker oxidising agent, moderate oxidising agent. The best is PCC या पीडीसी, आपको याद आ रहा होगा पीसीसी या पीडीसी, या फिर आप यूज कर सकते हैं C R O three anhydrous. ये तीनों आपको मैंने बताए थे इससे पहले वाले चैप्टर में, that is alcohol phenol ethers, ठीक है। तो <clears throat> इसमें आ जाएगा बच्चा अपने पास, we can use three agent, PCC, PDC या C R O three anhydrous form. तो ये तीनों ही बेटा आपके पास माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। ये बेटा आपके अल्कोहल्स को अल्डिहाइड या कीटोन में कर देंगे। अगर प्राइमरी अल्कोहल है तो बेटा आपको मिलेगा अल्डिहाइड आफ्टर ऑक्सीडेशन, अगर सेकेंडरी अल्डिहाइड है बच्चा, सॉरी सेकेंडरी अल्कोहल है बच्चा, तो आपको मिलेगा कीटोन दोस्त। और दोस्त अगर तूने ले लिया थ्री डिग्री तो फिर इसका बेटा ऑक्सीडेशन नॉर्मली पॉसिबल नहीं है, कई बारी फिर कुछ करोगे तो वहां पे एलिमिनेशन हो जाती है। तो बस आपको दो याद रखने हैं कि वन डिग्री अल्कोहल आपको देगा aldehyde on oxidation with this agent and secondary alcohol will give you ketone on oxidation with this agent. Lately हमने इसको पहले भी किया है, बड़ा सिंपल वाला पार्ट है, ठीक है। बस ये तीनों एजेंट पता होना चाहिए कि तीनों पीसीसी, पीडीसी या सीआरओ थ्री एनहाइड्रस, ये माइल्ड एजेंट है, ये अल्कोहल से अल्डिहाइड कीटोन पे रुक जाएंगे, फर्दर ऑक्सीडेशन नहीं करेंगे उसका वो। उसके लिए आपको चाहिए स्ट्रॉन्ग एजेंट। अब बात करते हैं कि भाई अल्डिहाइड स्पेसिफिकली अल्डिहाइड कैसे बनाएंगे, फिर हम बात करेंगे कीटोन्स कैसे बनाएंगे। तो हम अभी दोनों को सेपरेट कर चुके हैं, वो मेथड कॉमन था ऑक्सीडेशन वाला, अब दोनों का अलग मेथड है बच्चा कि अल्डिहाइड कैसे बनाए जाएंगे, कीटोन्स कैसे बनाए जाएंगे, उसके बाद पढ़ेंगे इनके केमिकल प्रॉपर्टीज। सो पहला मेथड है बेटा अल्डिहाइड बनाने का from acyl halide. We will use acyl halide, that is acyl chloride और bromide to obtain aldehydes, that is R C O C L, इसमें डालेंगे H two palladium barium sulphate. तो रिएक्शन क्या हो जाएगी बच्चा अपने पास? रिएक्शन सिंपली अपने पास ये है बच्चा, we will use this kind of compound R C O C L, suppose <coughs> इसमें डालो आप H two P D barium sulphate, क्या बन जाएगा, you will get C H O. कुछ नहीं करना, जहां सी एल है, सी एल हटा के वहां पे एच आ जाएगा, सी ओ सी एल है, सी एल हटाइए एच लाइए, खत्म। तो सी ओ सी एल से बन जाएगा C O H, that is C H O. Single step की रिएक्शन, कोई इसमें दिमाग लगाना ना कोई इसका मैकेनिज्म है, बस इसका नाम पता होना चाहिए किसको बोलते हैं, रोसनमुंड रिडक्शन। इसको बोलते हैं बेटा जी रोसनमुंड रिडक्शन। बस इसका ये नाम पता होना चाहिए कि हाँ रोसनमुंड के अंदर असाइल हैलाइड्स को बेटा हम सी एच ओ में अल्डिहाइड में कन्वर्ट करते हैं। ये जो टेम्पलेट है बेटा, ये टेम्पलेट कुछ भी हो सकता है, it can be benzene also, यहाँ पे बेंजीन भी हो सकता है बेटा, समझ गए, ये it can be any group, बस आपको इसको देखना है कि ये मामला आपका बन जाएगा सी एच ओ में। तो अगर मैं सिंप्लीफाई करूं तो कुछ नहीं है, it is, it is R C O C L, इसमें डालो एच टू, रिएजेंट याद होना चाहिए आपको, एच टू डालना है, पी डी डालना है और पी डी के साथ डालना है बेरियम सल्फेट, बन जाएगा आर सी एच ओ। तो सी ओ सी एल से बच्चा बन जाएगा सी एच ओ। तो first method that is Rosenmund reduction, reduction because it is addition of hydrogen, ठीक।
अब देखिए बेटा सेकंड मेथड है स्टेफन रिडक्शन। अगेन एक नेम रिएक्शन है, that is Stephen's reduction. इसमें यूज करते हैं साइनाइड्स, इसमें यूज करेंगे बच्चा साइनाइड्स, साइनाइड प्लस यूज करेंगे stannous chloride, S N C L two plus H C L. तो यहाँ से भी आपको मिल जाएगा आर सी एच ओ, यहाँ से भी आपको मिल जाएगा आर सी एच ओ। थोड़ा सा उसको देख लेते हैं एक बार, कि थोड़ा सा देख लेते हैं कैसे हुआ होगा। यहाँ देख लो आप, इसका नाम क्या बेटा, स्टेफन रिडक्शन, ठीक है। अभी मैं समराइज करूँगा दो तीन रिएक्शंस के बाद। तो क्या क्या बेटा आपने, आपने लिया सर साइनाइड, बहुत अच्छी बात है। क्या डाला उसमें, उसमें डाला आपने stannous chloride in the presence of acidic medium. इससे क्या हो जाएगा, इससे क्या हो जाएगा सर अपने पास, तो बेटा ध्यान से देखो आप, R C N plus S N C L two plus H C L क्या हो जाएगा बच्चा, यहां बन जाएगा बच्चा आपके पास R C double bond N H. इसको बोलेंगे बेटा इमाइन, इसको बोलेंगे बेटा इमाइन। इमाइन बन जाता है रास्ते के अंदर। और बेटा इमाइन की अगर आप कर देंगे हाइड्रोलिसिस, इमाइन की बेटा आप कर देंगे हाइड्रोलिसिस, तो यहाँ से ये वाला बॉन्ड ब्रेक हो जाता है। क्या बोला मैंने, इसको बोलते हैं इमाइन। और बेटा इमाइन क्या आप कर देंगे हाइड्रोलिसिस, तो ये वाला बॉन्ड टूट जाएगा और यहाँ आपके पास आ जाएगा अल्डिहाइड। देख लीजिए आप। तो अगर आपको साइनाइड से चाहिए होगा अल्डिहाइड, तो आप याद करेंगे स्टेफन भैया को कि स्टेफन, स्टेफन माने एस, एस माने टिन, ऐसे याद कर लीजिए कि स्टेफन में टिन क्लोराइड यूज करेंगे प्लस एच सी एल, तो साइनाइड से बनेगा सी एच ओ। बीच में जो बनता है उसको बोलते हैं बेटा imine, which is a type of intermediate. ठीक है, कर लोगे। एक सवाल देख लीजिए आप फटाफट से। एक क्वेश्चन अगर हम देखें exam में, कुछ ऐसा क्वेश्चन आपके सामने आ सकता है बेटा, C H three C N, इसमें डालिए S N C L two plus H plus का source that is H C L, क्या बनेगा? आपको पहचान है exam में रिएक्शंस, क्या जो साइनाइड है उसमें डाल दिया टिन क्लोराइड एच सी एल। याद करना है कि साइनाइड से सी एच ओ बनाने का एक तरीका है, that is Stephen's reduction. तो साइनाइड है, स्टेफन्स है, बनेगा सी एच ओ। तो आपको कन्वर्जन हमेशा बेटा याद रखने हैं कि मेरा रिएक्टेंट क्या था और क्या बनने वाला है, क्योंकि ज्यादा अंदर घुसोगे बेटा तो फायदा नहीं है, because उतना रिक्वायरमेंट, उतना रिक्वायर्ड नहीं बच्चा Board Exams के लिए। ठीक है, आपको अपना, अ, रिएक्टेंट और आपका बनने वाला प्रोडक्ट एकदम से याद होना चाहिए। फिर वो बात की बात है कि ठीक है बीच में ये बनेगा, वो लाग लपेट हम कर लेंगे, वो बेसिक बात है। पर अगर आप यही भूले क्या बनने वाला है और आप ये बना के बैठे हो तो फिर कुछ नहीं कर पाओगे। ये और ये पता होना चाहिए, ये आप भूल सकते हैं।
पता है, अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक। तो पहली रिएक्शन क्या थी सर? पहला था आर सी ओ सी एल। अगर आर सी ओ सी एल से मुझे आर सी एच ओ बनाना होगा तो मैं उसमें डालूँगा H two palladium barium sulphate, that is Rosenmund reduction. अब मेरे पास आ चुका है साइनाइड। अगर मुझे साइनाइड से बनाना होगा C H O, R C H O that is aldehyde, तो मैं इसमें डालूँगा एस एन सी एल टू और एच सी एल, इसको बोलते हैं स्टेफन्स रिडक्शन। नेक्स्ट चलिए, अब ये बेटा एक एजेंट है डिबाल एच। अब ये डिबाल एच क्या करता है, इसको हटा दो, ये सब ऐसे ही है, मैं आपको अलग से सिखाता हूं बिकॉज यहां आपके पास स्पेस भी नहीं है। देखिए भाई, अब बच्चों यहां देखो ध्यान से आप, एक एजेंट है डिबाल एच, रिएजेंट बेटा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, डिबाल एच, इसको डाइबल एच बोल लेते हैं, एच फोर हाइड्रोजन, कुछ खास नहीं, डिबाल एच अपने पास, ठीक है। चलिए अब ये डिबाल एच का मीनिंग क्या है अपने पास बच्चा, ये डिबाल एच का मीनिंग क्या है बच्चा अपने पास? चलिए बच्चा, डिबाल एच का बच्चा अपने पास मीनिंग क्या है, यहां से ध्यान से देखिए आप, इसका फुल फॉर्म है बच्चों di isobutyl aluminium hydride, di isobutyl aluminium hydride. अच्छी बात है सर, नाम तो बड़ा अच्छा लग रहा है, लेकिन सर इसका मुझे क्या मतलब है? exam में डिबाल एच लिखा हुआ आएगा, ये रिएजेंट है, कुछ कन्वर्ट करेगा, क्या करेगा, दो काम करता है ये बस। अगर आपके पास सीएन रखा हुआ है या आपके पास एस्टर पड़ा हुआ है, ठीक है सर, या तो आपके पास साइनाइड होगा बेटा या आपके पास एस्टर होगा, और आपको इच्छा हुई कि दोनों को ही मुझे बनाना है आर सी एच ओ, दोनों को ही मुझे कन्वर्ट करना है सर अल्डिहाइड के अंदर, आपको ये इच्छा हो गई, हो सकती है भैया, पता थोड़ी ना, ठीक है दोस्त। तुझे क्या करना है, अगर तेरे पास साइनाइड है तुझे बनाना है सी एच ओ, या तो तू स्टेफन्स यूज कर ले, स्टेफन रिडक्शन, किस दिन स्टेफन्स अवेलेबल ना हो तो डिबाल एच काम में ले ले, इसमें डालेगा डिबाल एच, सिंगल स्टेप कन्वर्जन, काम खत्म, बनेगा सी एच ओ। अगर तेरे पास एस्टर है कोई इशू नहीं है, डालो डिबाल एच, इससे भी बनेगा अपने पास सी एच ओ। यानी कि बस आपको एक बात ध्यान रखनी है कि डबल एच दो जगह काम आएगा, एस्टर से अल्डिहाइड कन्वर्ट करने में और साइनाइड से भी अल्डिहाइड बनाने में। पहले बता रहा हूँ, पूरे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में फिलहाल आपके लेवल पे डबल एच दो, दो जगह काम आने वाला है, एक एस्टर से अल्डिहाइड में और एक साइनाइड से अल्डिहाइड में। यही तो आपको याद रखना है ये सारी बातें। exam में एजिटी सवाल बनते बच्चों यहाँ से। कोई भी मान लो क्वेश्चन आपके सामने आ गया, suppose you can take some example कि सर कुछ ऐसा गंदा सा गिवन था exam में कि सर कुछ ये गिवन था और सर इसमें लिखा हुआ था डिबाल एच, तो घबराना नहीं है, जैसे ही दिखा डिबाल एच मेरी बात ध्यान रखें, अच्छा डिबाल एच तो काम आता है दो जगह पे, साइनाइड से सी एच ओ बनाने में और एस्टर से भी सी एच ओ माने अल्डिहाइड कन्वर्ट करने में, ठीक है। क्या ये डिबाल एच है? जी हाँ। क्या ये एस्टर है? जी हाँ, बस खत्म। तो ये बनाएगा एस्टर को अल्डिहाइड। तो भूलना नहीं है कि आपको करना क्या है, वो इंपॉर्टेंट आपके पास। सी एच ओ क्या बन जाएगा यहाँ पे, ये वाला ग्रुप पूरा निकल जाएगा बाहर, ये पूरा बॉन्ड टूट जाएगा यहाँ से, ये पूरा ग्रुप बाहर निकल जाता है, तो क्या बनेगा? अल्डिहाइड। देख लीजिए आप, ठीक। तो अभी तक हमने कुछ तरीकों से अल्डिहाइड बनाए हैं। पहला तरीका था रोसनमुंड, दूसरा था स्टेफन्स, तीसरा साइनाइड से सी एच ओ, चौथा एस्टर से सी एच ओ, दोनों में एक ही रिएजेंट है, डिबाल एच, डाई आइसोब्यूटाइल एल्यूमिनियम हाइड्राइड, ठीक है। चलिए डन। नेक्स्ट कुछ तरीके और भी हैं। हाँ सर, एक है बेटा इटार्ड रिएक्शन, एक नेम रिएक्शन है जिससे आप दोबारा बना सकते हो क्या, your aldehyde, ठीक है। किससे? पहले हमने यूज किया था एस्टर, साइनाइड, एसिड क्लोराइड या एसिड हैलाइड। अब हम यूज करेंगे हाइड्रोकार्बन। आप हाइड्रोकार्बन से भी डायरेक्टली बना सकते हैं सी एच ओ। उसका हम यूज करेंगे बच्चों Etard reaction, that is Etard reagent. तो अपने पास <clears throat> सपोज अपने पास ये है, सपोज अपने पास ये है मिथाइल बेंजीन, क्या बोलते हैं इसको, टोल्विन, एक हाइड्रोकार्बन है। इसमें डाल दीजिए बच्चों आप क्रोमियम का salt C R O two C L two, जिसमें क्रोमियम अपने पास चार और दो छह, प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन नंबर में है, और क्रोमियम प्लस सिक्स में स्टेबल नहीं है। स्टेबल नहीं का मतलब it will act as an oxidising agent. अगर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है तो C S two carbon disulphide medium के अंदर, कार्बन डाइसल्फाइड मीडियम के अंदर ये सी एच थ्री को सी एच ओ में ऑक्सीडाइज कर देगा। ये उस हाइड्रोकार्बन को सी एच थ्री को सी एच ओ में अल्डिहाइड में कन्वर्ट कर देगा। तो टॉलविन से आपने बना लिया बेंजल्डिहाइड, इसको बोलते हैं बच्चा बेंजल्डिहाइड। तो ये कन्वर्जन में काम आती है कि कई बार आपको बेंजीन से चाहिए होगा बेंजल्डिहाइड। अब सर बेंजीन से बेंजल्डिहाइड कैसे बनाऊंगा, तो बेंजीन से पहले आप बनाएंगे टॉलविन, उसके लिए हम करेंगे Friedel Craft reaction, C H three C L plus A L C L three बन जाएगा टॉलविन। अब टॉलविन में डालेंगे C R O two C L two in C H two बन जाएगा बेंजल्डिहाइड सिंगल स्टेप के अंदर, ठीक है। दिस इज नोन एज बेटा इटार्ड रिएक्शन, कि अगर आपको हाइड्रोकार्बन से बनाना होगा सी एच ओ तो आप इटार्ड रिएक्शन को यूज कर सकते हैं। Done, let's move next. Next बच्चों side chain, side chain chlorination followed by hydrolysis. इस रास्ते से भी, इस स्टेप से भी आप बना सकते हैं अपना benzaldehyde from the hydrocarbon. For example आप यूज करते हैं, <clears throat> फॉर एग्जाम्पल बच्चों आप यूज करते हैं टॉलविन सेम, इसका आप करेंगे बच्चों क्या, क्लोरिनेशन। आप करेंगे बेटा chlorination, that is we will use C L two H nu, we will use sunlight and some source of C L two, ठीक है। तो क्या बन जाएगा सर, सी एच थ्री का बन जाएगा सर, सी एच थ्री का बन जाएगा C H C L two, C H C L two, इसको बोलेंगे बेंजल, इसको बोलेंगे बेंजल क्लोराइड। अगर ये बनता, क्या बनता, अगर ये बनता बीच में क्या, C H two C L, तो इसको बोलते हैं बेंजाइल क्लोराइड। मुझे पता आपको डाउट आ रहा था कि सर बेंजल तो होता नहीं है, बेंजाइल होता है। अब आपका डाउट मैंने क्लियर कर दिया कि अगर सी एच टू होता तो सी एच टू को बेटा बोलते हैं बेंजाइल ग्रुप, बेंजाइल क्लोराइड। ये अगर, बट ये नहीं बन रहा, क्या बन रहा है, सी एच सी एल टू बन रहा है, दो सी एल लग रहे हैं वहां पे, ठीक है। तो उसका नाम क्या हो जाएगा, बेंजल क्लोराइड। अब इसका, इसको हम पानी पिला देंगे, इसको हम पिला देंगे पानी, दैट इज हाइड्रोलिसिस। तो बन जाएगा आपका क्या, बन जाएगा बेटा आपका that is C H O. Sir आपने दो सेल क्यों लगाए, एक सेल में कर देते काम। देखो बेटा क्या कंसेप्ट है अपने पास, जब हम पानी पिला रहे हैं, जब हम हाइड्रोलिसिस कर रहे हैं तो रास्ते में ही हो रहा है। अगर आप देखेंगे रास्ते में मैकेनिज्म के अंदर क्या हो रहा है बेटा, तो रास्ते में वो सीएल बाहर निकल जाएगा और उसकी जगह पे आ जाएगा बेटा O H and O H, ठीक है। सीएल बाहर निकल जाएगा और वहां पे पानी का ओ एच ओ एच आके बैठ जाएंगे। एक कार्बन में बेटा दो ओ एच स्टेबल नहीं होते। क्या बोला मैंने, एक कार्बन पे एक साथ दो ओ एच बेटा स्टेबल नहीं होते हैं। तो फिर क्या हो जाएगा, कुर्बानी देनी पड़ेगी।
कुर्बानी देनी पड़ेगी, क्या बन जाएगा? अल्डिहाइड। तो यहाँ से ये H और ये OH पानी बाहर निकल जाएगा और ये CHO वहां बच जाएगा। एक कार्बन पे कभी भी दो OH आपके स्टेबल नहीं होंगे, एक्सेप्शन कुछ बात अलग होती है, वो अलग चीज़ है अपने पास, बिकॉज अगर एक साथ दो OH रहेंगे तो यहाँ पे H बॉन्डिंग का खतरा है और H बॉन्डिंग की वजह से वहाँ पे फोर मेंबर या थ्री मेंबर की रिंग बन जाएगी, which is highly unfavourable, highly unstable. मोटी बात जो याद रखनी है कि एक कार्बन पे दो OH स्टेबल नहीं है, खत्म बात। ठीक, क्या बनेगा? ये बनेगा। तो दिस इज बेंजल क्लोराइड। ये सारे क्वेश्चंस बेटे, सारे स्टेप्स आपके सर कहाँ यूज आएंगे? क्वेश्चन exam में कैसा है? क्वेश्चन exam में सीधा आता है बेटा कि बेंजीन से बनाइए बेंजल्डिहाइड, तो आपके पास रास्ते होने चाहिए, आपके पास स्टेप्स याद होने चाहिए कि अच्छा ये कर सकता हूँ मैं, अच्छा इसमें ऐसे कर सकता हूँ बेटा। तो ये सारे क्वेश्चंस कन्वर्जन में ज्यादा आते हैं बजाय सीधा पूछने के कि व्हाट इज इटार्ड, कोई नहीं पूछने वाला कि व्हाट इज इटार्ड, उसका कोई स्टेप आपसे exam में पूछेगा। ठीक है बच्चा, ये देखो भाई Gattermann Koch reaction, again single step reaction है, एज इट इज आपको याद रखनी, थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है ये, कई बार exam में आ जाती है। सर आप कह रहे हैं कि बेंजीन से बनाएंगे बेंजल्डिहाइड, तो बेंजीन से पहले बनाओ टोल्विन, टोल्विन का फिर करो इटार्ड या करेंगे क्लोरिनेशन, फिर पानी पिलाएंगे, फिर बनेगा बेंजीन, फिर बनेगा बेंजल्डिहाइड। सर एक, एक काम कीजिए ना सर, कोई सिंगल स्टेप रिएक्शन है क्या जहां बेंजीन से सीधा बन जाएगा बेंजल्डिहाइड? मैंने कहा है भाई, गैटरमैन कोच भाई साहब ने बताया कि ये रहा बेंजीन, इसमें डालो सीओ, थोड़ा सा डालो इसमें एच प्लस वगैरह, बन जाएगा सीधा C H O single step में। तो रास्ते अपने पास है अगर आप थोड़े से जागरूक हैं। चलिए भैया, तो ये रहा बेंजीन, प्यारा प्यारा बेंजीन में क्या डाला, कार्बन मोनोऑक्साइड, HCl और थोड़ा सा इसमें डाला आपने A L C, A L C L three वगैरह बच्चों। तो यहां से आपका सी एच ओ जिंदाबाद। अगर सीधा आपको बेंजीन से चाहिए बेंजल्डिहाइड, दिमाग में सेट होना चाहिए गैटरमैन कोच रिएक्शन। मैं ट्राई कर रहा हूं कि चीजों को रिपीट कर करके आपको क्लास में ही कुछ क्वेश्चंस बेटा, कुछ थ्योरी को याद करवा दूं, ठीक है। क्योंकि वो बच्चा अगर दो घंटे बैठते वीडियो देखने के लिए, तो मैं चाहता हूँ कि वो यहाँ से एटलीस्ट थर्टी फोर्टी परसेंट तो याद करके जाए, बाकी वो बाद में रिवाइज कर लेगा, याद हो जाएगा उसको, ठीक है। चलिए, तो बहुत सारा हमने अल्डिहाइड तैयार कर लिया, आप कुछ कीटोन भी तैयार कर लेते हैं सर, कुछ कीटोन की भी तैयारी कर लेते हैं। आइए, प्रिपरेशन ऑफ कीटोन्स ओनली, उससे पहले हमने बात की थी अल्डिहाइड की, अब बात करेंगे बच्चा कीटोन्स की। तो बेटा आगे हम यूज करेंगे फ्रॉम असाइल क्लोराइड्स। ये रहा आपका R C O C L, इसमें डालेंगे R two C D, that is alkyl cadmium, इसको बोलेंगे बेटा alkyl di alkyl cadmium, di alkyl cadmium, C D element है कैडमियम।
पर सर ये are to C D बना कैसे होगा? तो बेटा R two C D di alkyl cadmium बनाने के लिए बेटा आपने यूज किया था Grignard reagent R M G X, उसमें डाला आपने कैडमियम क्लोराइड का सॉल्ट। तो आपने यूज किया आर एम जी एक्स, उसमें डाला C D C L two, तो वहाँ से आपको मिल जाएगा डाई अल्काइल कैडमियम। तो बेटा यहाँ पहले स्टेप में आपको मिलेगा are to C D, और वो आपका रिएजेंट है। ये आपका रिएजेंट है जो अटैक मारेगा किस पे, आर सी ओ सी एल पे, और यहाँ से बन जाएगा आपका आर सी ओ आर। जैसे, जैसे एग्जांपल की बात कर लेते हैं, आपको डाउट आ रहा होगा कि सर इस रिएजेंट में अटैकिंग ग्रुप कौन सा है। इसमें बेटा जो आपका अल्काइल वाला पार्ट है ना, वो अल्काइल पार्ट नेगेटिव पार्ट है, ये मेटल है बेटा, और मेटल जुड़ा हुआ है कार्बन के साथ, it is an organometallic compound. और ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड के अंदर बेटा होता क्या है कि मेटल और कार्बन के बीच में बॉन्ड बनेगा और कार्बन पे आएगा negative part, carbon will, will become negative और metal will, will get positive, positive, uh, अपने पास positive part will be your metal, negative part will be your carbon chain और that carbon जिससे वो कैडमियम जुड़ा हुआ है। अगर आपका कार्बन यहाँ पे नेगेटिव पार्ट बन चुका है तो वो आपका बन चुका है न्यूक्लियोफाइल, यानी कि यहाँ पे जो आर है it, it is, it is working as a nucleophile, और ये रहा कार्बन का सी ओ that is electrophile. तो ये न्यूक्लियोफाइल यहाँ से अटैक करेगा सी ओ सी एल पे, ये सी एल बाहर हो जाएगा। एक एग्जांपल ले लेते हैं, थोड़ा सा आपको और बेटर फील होगा। जैसे बच्चों आपने ले लिया C S three C O C L और यहाँ पे आ जाएगा E T two cadmium, E T माने इथाइल, तो क्या बनेगा? अब इथाइल, इसमें से दो इथाइल हैं, पर एक इथाइल आपका एट ए टाइम काम करेगा एज ए न्यूक्लियोफाइल। तो बेटा यहाँ से आपका E T minus that is ethyl minus आएगा एज ए न्यूक्लियोफाइल, अटैक मारेगा, सी एल बाहर हो जाएगा। क्या बनेगा? C S three C O, E T माने क्या होता है? C S two C S three, this is your E T. देख लीजिए कीटोन तैयार हो गया। तो पहला मेथड है कीटोन बनाने का from di alkyl cadmium using as a nucleophile, ठीक, सिंपल रहेगा बच्चा। अगला मेथड है फ्रॉम नाइट्राइल्स। अगला मेथड है बच्चों फ्रॉम नाइट्राइल्स, कि अगर मैं यूज करता हूँ नाइट्राइल्स उसमें डालता हूँ क्या, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, तो भी मेरे पास काम बन सकता है। करके दिखाता हूँ ज्यादा आपको, तब आपको बेटा फील आएगी इसमें, ठीक है। <clears throat> For example बच्चा आपके पास कोई एग्जाम्पल ले लेते हैं, this is R C N cyanide, इसमें डालेंगे आप Grignard reagent. For example the reagent can be of the picture, suppose R dash M G X, ठीक है, चलिए क्या हो जाएगा। अब ये तो आपको बता रखा है मैंने कि ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के अंदर ये जो आर डैश है इट इज अ न्यूक्लियोफाइल। ये जो बेटा आर डैश है ये हमारा आर माइनस की तरह काम करता है, it is a strong nucleophile. और यहाँ कोई इलेक्ट्रोफिलिक कार्बन है, जी हाँ है, कार्बन के साथ जुड़ा हुआ nitrogen, so this carbon is delta positive electrophilic in nature. Attack कीजिए, बॉन्ड शिफ्ट कीजिए, R C N R dash, क्या बन गया, बनाया था इसको भी यूज किया था, इमाइन। क्या बन चुका है, इमाइन। या तो यहाँ देख लीजिए इमाइन, और ये जो एम जी एक्स चूंकि पॉजिटिव पार्ट है तो उस एन के पास जाके चिपक जाएगा, तो एन एम जी एक्स या N M G C L वगैरह वहां बन जाएगा। इमाइन बन चुका है। इमाइन बनते ही इमाइन को पानी पिलाया जाता है, इमाइन को बेटा पानी पिलाया जाता है, हाइड्रोलिसिस की जाती है और यहाँ से ये वाला बॉन्ड टूट जाता है। तो यहाँ से क्या बन जाएगा, R C R dash double bond O, that is your प्यारा प्यारा कीटोन। देख लीजिए, तो ये दो मेथड है कीटोन के बनाने के, फेमस मेथड है, इन्हीं दो में से exam में कोई भी आ जाता है, that is using alkyl cadmium और आर सी एन। अगर मुझे आर सी एन से R C H O that is aldehyde चाहिए, रास्ते बहुत सारे हैं सर, स्टेफन कर सकते हैं, वहां मन ना लगे तो हम कर सकते हैं उसमें डाल देंगे डिबाल एच। दो रास्ते हैं कि आप सी एन को सी एच ओ कर, कन्वर्ट कर सकें, और आपको सी एन को बनाना होगा अल-, आ, कीटोन, तो उसमें आप डालेंगे आर माइनस का source that is using Grignard reagent, उसके बाद पानी पिला देंगे, बन जाएगा कीटोन। थर्ड मेथड है अपने पास फ्रॉम बेंजीन और फ्रॉम सब्सटीट्यूटेड बेंजीन्स बच्चों, ठीक है। इससे भी बच्चों बनाएंगे that is your Friedel Craft reaction. ये तो आप जानते हो पहले से, कौन सी रिएक्शन है, फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन। दो होती है ना, अल्काइलेशन होती है, दूसरी कौन सी होती है, असाइलेशन। तो इसमें क्या हो जाएगा, आर सी ओ ये वाला पार्ट यहाँ प्लस आ जाता है बिकॉज ऑफ असाइलियम आयन, यहाँ सी एल लीव कर जाएगा और यहाँ कार्बोटाइन बन जाएगा, ठीक है। और ये एज इट इज बेंजीन में जाके चिपक जाएगा। तो this is a famous example of Friedel Craft acylation reactions. तो हम क्लास ग्यारहवीं से पढ़ते हुए आते हैं कि what is Friedel Craft reactions. अगर यहाँ पे सी एच थ्री आ जाएगा तो ये एसिटोफिनोन बन सकता है, ठीक है। सपोज एग्जांपल देख लीजिए आप, ये रहा बेंजीन, इसमें डालिए C H three C O C L, ठीक है, और <clears throat> इसमें डालिए anhydrous A L C L three.
क्या हो जाएगा? AlCl3 क्या करेगा, इस Cl को बाहर निकालेगा Cl minus के फॉर्म में, तो यहाँ बनेगा असाइलियम कार्बोकैटायन। कार्बोकैटायन है, बेंजीन न्यूक्लियोफाइल की तरह अटैक करेगा और यहाँ बन जाएगा आपके पास प्यारा प्यारा एसिटोफिनोन। ये बेटा इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन का एग्जांपल है। किसका? इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन का एग्जांपल है। नाइट्रेशन, सल्फोनेशन, फ्रीडल क्राफ्ट, ये सब इलेक्ट्रोफिलिक रिएक्शंस होती हैं, ये आपको अच्छे से आने चाहिए, हम ग्यारहवीं से पढ़ते हुए आते हैं, ठीक। तो ये भी मेथड है कीटोन को बनाने का। अब कुछ क्वेश्चन देखते हैं साथ साथ में, चलिए जो हमने पढ़ा है उसको भी कुछ क्वेश्चन फ्रेम करते हैं उस पर। Give names of the reagent for the following. ये कन्वर्जन करने के लिए क्या रिएजेंट इस्तेमाल किया जाएगा? भाई मुझे hexanol, hexanol that is from alcohol से बनाना है मुझे अल्डिहाइड। वन डिग्री अल्कोहल से बनाएँगे अल्डिहाइड तो क्या यूज करेंगे? We will use PCC, PDC या CrO3 anhydrous. एक लिख लेते हैं, वी कैन यूज पीसीसी पहला के अंदर कन्वर्ट करने के लिए। साइक्लोहेक्सेनॉल टू साइक्लोहेक्सेनोन देख लीजिए आपके पास। अगर मुझे अल्कोहल से चाहिए क्या कीटोन, क्या यूज करेंगे? वही पीसीसी या पीडीसी। ब्यूट टू इन से बनाएँगे बेटा इथेनल, अल्कीन से बनाएँगे अल्डिहाइड। तो क्या करेंगे सर? पता नहीं सर, इसमें तो अल्कीन से आपने सिखाया नहीं अभी तक सर कि अल्कीन से अल्काइन से कैसे बनाएँगे अल्डिहाइड। ओजोनोलाइसिस करेंगे बच्चा, ओजोनोलाइसिस करेंगे। ब्यूट टू इन ये होगा, बोलो वन टू थ्री फोर। इसमें डालिए बच्चों ओजोनोलाइसिस का सामान, इसमें डाल दीजिए ओजोनोलाइसिस का सामान in the presence of zinc. Zinc डालना अनिवार्य है, वरना आपका जो अल्डिहाइड कीटोन है वो फर्दर ऑक्सीडेशन करके एसिड वगैरह के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। जिंक चूँकि मेटल है, रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम करेगा और उसको वहाँ रोक देगा। सर मुझे याद आ रहा है कि ओजोनोलाइसिस के अंदर सर हम कुछ करते थे। हाँ क्या करते थे सर? इस बॉन्ड को यहाँ से ब्रेक करते थे, बस खत्म। बॉन्ड तोड़िए और दोनों तरफ जोड़ दीजिए ऑक्सीजन को, बस यही करते थे ओजोनोलाइसिस के अंदर। और आपको दो मॉलिक्यूल्स मिल जाएँगे सेम कंपाउंड के। क्या ये अल्डिहाइड है? जी हाँ, ये एक अल्डिहाइड है, ये भी एक अल्डिहाइड है और दो सेम कंपाउंड है। क्या बनेगा सर? एक दो, सर दो कार्बन है, दिस इज इथेनल। सर हमारे पास इथेनल के दो मॉलिक्यूल्स आ रहे हैं। क्या आपको यही चाहिए था? जी हाँ, मुझे ब्यूट टू इन से इथेनल चाहिए था, तो यहाँ पे यूज करेंगे ओजोनोलाइसिस।
आप करके दिखा भी सकते हो exam के अंदर कि हमने ऐसे किया था, ठीक है। अगर आपको अल्कीन से चाहिए अल्डिहाइड कीटोन्स तो आप यूज कर सकते हैं ओजोनोलाइसिस, ठीक है। चलिए एक क्वेश्चन और देख लेते हैं। पहचान पा रहे हो? पहचान पा रहे हो क्या होगा? सर ये रहा सी एच थ्री टोलविन वाला, याद आ गया, हाइड्रोकार्बन है। इसमें डालेंगे sir C R O two C L two. तो सर मुझे याद आ रहा है कि इसमें सर इसमें बनता है sir it is Etard reaction. पर सर एन ओ टू क्या कर रहे हैं? कुछ नहीं कर रहा। आपको इससे क्या मतलब है? आपको मतलब सी एच थ्री से है ना, खत्म। आपको जो देखना है वो देखो ना। अर्जुन क्या देखता था? मछली की आंख। और आप क्या देख रहे हो? तो साइड में पेड़ है सर, मछली का पेट भी है सर, तो आपको उससे क्या मतलब है? आप सिर्फ मछली की आंख देखिए ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में कि कौन सा ग्रुप मेरे लिए मेरे लिए रेलेवेंट है और क्या बनेगा। कुछ भी देख रहे हो, मछली दिख रही है सर मुझे तो, मछली के पीछे आसमान भी दिख रहा है मुझे तो, तो फिर कैसे निशाना मारोगे? याद आ रहा है कुछ? तो ऐसा नहीं आओ फोकस कि यार अच्छा सी एच थ्री है, सी एच थ्री माने बेंजीन वाला पार्ट का सी एच थ्री, टोलविन वाला C H three C H O बना देगा, इटार्ड रिएक्शन ये तो एन ओ टू होगा, पड़ा रहेगा एन ओ टू, क्या दिक्कत कर रहा आपको, ठीक है बच्चा। अब आते हैं केमिकल रिएक्शंस। मैंने कहा था कि इस, इस टॉपिक की केमिकल रिएक्शन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। किसकी? अल्डिहाइड कीटोन्स की। हम इसका प्रिपरेशन खत्म कर चुके हैं, प्रिपरेशन आपको मैंने याद करवा भी दी है होपफुली। अब हम चलते हैं बच्चा केमिकल रिएक्शंस में, ठीक है। <laughs> न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन बेटा, nucleophilic addition reaction, nucleophilic addition reaction, nucleophile add हो जाएगा, किसी को सब्स्टिट्यूट नहीं करने वाला, चुपचाप ऐड हो जाएगा। कैसे? देख बेटा, ये आपका कार्बोनिल ग्रुप है बोलो, हाँ है ना, चाहे वो अल्डिहाइड हो कीटोन हो, it is a carbonyl group. तो आप ध्यान से देखो कि ऑक्सीजन इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, यहाँ पार्शियल नेगेटिव आएगा और यहाँ पार्शियल पॉजिटिव आएगा। आप चाहो तो यहाँ पे बॉन्ड शिफ्टिंग भी दिखा सकते हैं कि जरूरत पड़ने पे बॉन्ड शिफ्ट भी आप करा सकते हैं, लाइक this बेटा, देख लीजिए आप, वाया रेजोनेंस आप चेक कर सकते हैं। यानी कि जो कार्बन है बेटा, this is electrophilic, this carbon is highly electrophilic. अब इलेक्ट्रोफाइल है तो पूरी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में गेम चलता है किसका? इलेक्ट्रोफाइल न्यूक्लियोफाइल का, बस। तो न्यूक्लियोफाइल आएगा, इस पे अटैक करेगा, काम खत्म। तो आपको इलेक्ट्रोफाइल ढूंढना है, ढूंढना क्या है, मिल गया, carbonyl carbon is itself electrophile, चाहे वो कीटोन का चाहे वो अल्डिहाइड का हो, उस पर अटैक करेगा न्यूक्लियोफाइल और वो ऐड हो जाएगा। वो ऐड कैसे होगा उसकी थोड़ी सी एक बार समझ हम देख लेते हैं बच्चा।
फॉर एग्जाम्पल आपके पास यही कार्बोनिल ग्रुप है, इसमें डाल दीजिए कोई भी न्यूक्लियोफाइल एन यू माइनस, चूंकि इलेक्ट्रोफिलिक है, डेल्टा प्लस है बेटा, तो यहाँ पे ये अटैक मारेगा, यस, बॉन्ड शिफ्ट हो जाएगा। और आप देखेंगे ध्यान से तो क्या हो जाएगा, देखो आप ध्यान से, ओ माइनस यहाँ पे जुड़ गया न्यूक्लियोफाइल। कुछ चेंज आपने ऑब्जर्व किया दोस्त? हाँ भाई दोस्त, कुछ चेंज आपने ऑब्जर्व किया? कहाँ चेंज हुआ? कुछ नहीं हुआ, जुड़ गया वो, कुछ तो हुआ है ना। ये sp2 carbon है, हाँ ये तो पता ही है। तो ये कार्बन कौन सा है फिलहाल? अभी फिलहाल कितना है, एक दो तीन चार, sp3, यानी कि sp2 carbon से वो sp3 carbon में कन्वर्ट हो रहा है। It will become tetrahedral. यहाँ पे टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री आप अचीव कर रहे हैं, इसलिए एडिशन किया आपने। अगर पहले से sp3 होता तो फिर और कोई बॉन्ड की पॉसिबिलिटी नहीं थी आने की, फिर तो sp3 पे हमेशा क्या होता है, सब्स्टिट्यूशन किया जाता है, sp2 पे हमेशा एडिशन किया जाता है, because एक ऐड हो सकता है। अब यहाँ कुछ ऐड नहीं हो पाएगा, यहाँ वैलेंसी, यहाँ टेट्रा वैलेंसी पूरी हो चुकी है, यहाँ पे टेट्रा वैलेंसी अभी बची हुई है, तो एक ऐड हो सकता है, ठीक है। अब कुछ नहीं, अब तो पानी पिला दो, पानी पिला दो, क्या हो जाएगा? पानी से क्या होता है, मजा आता है बस। फिर पानी से ही लेगा H plus, ये H plus यहाँ चिपक जाएगा, OH बन जाएगा। तो ये आपका रहेगा न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन का कंसेप्ट। अब इसमें न्यूक्लियोफाइल बहुत सारे हो सकते हैं, हो सकता है आप वाटर ऐड कर रहे हो, हो सकता है आप अल्कोहल ऐड कर रहे हो एज ए न्यूक्लियोफाइल, हो सकता है आप अमोनिया ऐड कर रहे हो, हो सकता है आप हाइड्रोजन ऐड कर रहे हो, सेमी कार्बाजाइड ऐड कर रहे हो। आप लिस्ट बनाएंगे पूरी न्यूक्लियोफाइल की, पर स्टेप सेम होने वाला है, मामला सेम चलने वाला है कि वही न्यूक्लियोफाइल आएगा, अटैक करेगा, हाइड्रोक्सिल कंपाउंड्स बनने स्टार्ट हो जाएंगे बच्चा आपके पास। इस प्रकार से हाइड्रोक्सी कंपाउंड्स बनने चालू हो जाएंगे। एक आध करके देख लेते हैं, आइए। तो पहला न्यूक्लियोफाइल हम लेके आ रहे हैं बेटा मार्केट के अंदर HCN। क्या लेके आ रहे हैं बेटा? HCN। Examples of nucleophilic addition reactions. पहले बेटा आपके पास HCN। आपको डाउट ये आ रहा होगा सर अल्डिहाइड और कीटोन में ज्यादा रिएक्टिविटी किसकी है सर? एक अल्डिहाइड है, एक कीटोन है, दोनों पे ही रिएक्शन करवाने वाले हुआ, दोनों में से ज्यादा रिएक्टिविटी किसकी है बेटा? तो बेटा aldehyde is more reactive than ketones. सुन भी लीजिए उसके बारे में थोड़ा सा कि why aldehyde is more reactive towards this type of reactions. तो बेटा अल्डिहाइड को फायदा ये है कि उनके एक तरफ हाइड्रोजन बैठा हुआ है जो कि बहुत छोटू सा है, और कीटोन में बेटा कुछ भी करोगे तो आसपास ये आएगा। अगर न्यूक्लियोफाइल को अटैक करना है तो वो जाएगा अटैक करने के लिए, इधर भी जाएगा, लेकिन यहाँ चूँकि छोटू हाइड्रोजन है तो यहाँ पे स्टेरिक हिंड्रेंस बहुत कम है, बहुत कम, बहुत कम यहाँ पे स्टेरिक हिंड्रेंस है। यहाँ पे चूँकि दोनों ही अल्काइल कार्बन है बेटा, यहाँ पे we have more steric hindrance, किसमें, कीटोन में, और ज्यादा स्टेरिक हिंड्रेंस है तो उतना आसानी से आपका न्यूक्लियोफाइल पहुँच नहीं पाएगा। पहला रीजन। दूसरा वजह भाई, अगर आपके यहाँ पे H को हटा के आपने लगा दिया कोई भी कार्बन चेन, तो कार्बन क्या करेगा बेटा, प्लस आई ग्रुप होंगे, कार्बन तो प्लस आई ग्रुप होते हैं, और प्लस आई ग्रुप का क्या मतलब है कि उस कार्बन को जो सेंटर कार्बन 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 है उसके आसपास इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप बैठे हुए हैं। तो मुझे क्या दिक्कत है उससे? दिक्कत है बच्चा कि अगर इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग रहेंगे तो इस कार्बन की इलेक्ट्रोफिलिसिटी कम हो जाएगी, बिकॉज कार्बन पे डेल्टा प्लस चार्ज आ रहा है। तो इस ये चाहता है कि मेरे पास ऐसे ग्रुप हो जो मुझसे इलेक्ट्रॉन बाहर निकालेंगे, ताकि मेरे पास प्लस चार्ज और बढ़ जाए और मुझ पर और जल्दी अटैक हो जाए। देखो जितना ज्यादा वो कार्बन इलेक्ट्रोफिलिक होगा उतना फास्ट उस पर अटैक होगा न्यूक्लियोफाइल का। पर आप लोग क्या कर रहे हो, आप यहाँ पे मिथाइल मिथाइल इथाइल लगा रहे हो, वो लोग प्लस आई होते हैं, प्लस आई की वजह से यहाँ पे बेटा इस कार्बन की इलेक्ट्रोफिलिसिटी या पॉजिटिव कैरेक्टर डिक्रीज हो रहा है, वो डिक्रीज होगा तो न्यूक्लियोफाइल कह रहा है भाई वैसे धक्का मुक्की हो रही है, ऊपर से तुम, तुम्हारा कार्बन भी काम का नहीं है। Second point is due to inductive effect of alkyl groups, और ये दोनों ही वजह नहीं है आपके किसमें, योर एल्डिहाइड। इसलिए aldehyde is more reactive than ketone towards nucleophilic addition reaction. Exam का सवाल है अपने आप में ये, आपको इतनी बातें बतानी नहीं है, आपको इसमें लिख के आना है। Due to more steric hindrance, due to plus I effect of alkyl groups. समझाने बैठोगे तो ऑफेंड हो जाएगा एग्जामिनर, अच्छा तू समझाएगा मुझे, बीस साल से कॉपी चेक कर रहा हूँ, तू समझाएगा मुझे। ऐसे भी तो होते हैं कुछ लोग, मत समझाओ उनको, उनको बस आंसर देखना है बोर्ड वालों को, अच्छा ये लिखा हुआ है ना, ठीक है, टिक मार दो यार, तुम बहुत अच्छा लिख के आओगे फायदा कुछ नहीं है। वो लोग आए हैं पचास कॉपी दिन में चेक करते हैं वो लोग यार, board exam वाले। तुम ऐसा क्या लिख दोगे उसके अंदर, सेम ही लिखोगे ना यार, सर मैं कुछ अलग लिख के आऊंगा तो फायदा नहीं है, बिकॉज exam वाले को वही चाहिए जो NCERT में लिखा हुआ है, बस ठीक है, पक्का हाँ वही है, दो पॉइंट है कि नहीं, हाँ दो पॉइंट है, तीसरा पॉइंट भी है, तीसरा पॉइंट पॉसिबल नहीं, हटाओ, मार्क्स काटो इसके। तो बोर्ड में आप ज़्यादा क्रिएटिविटी मत करने लग जाना, इसलिए मैं कोशिश करता हूँ कि आपको एज अ फैक्ट चीज़ों को रटवा दूँ।
क्रिएटिविटी करनी है तो आपके लिए जेई और मेडिकल है, वहाँ खूब क्रिएटिविटी कीजिए, मस्त रहिए। बोर्ड में जो बता रहा हूँ बस ये करके आना, सौ मार्क्स की गारंटी मेरी खुद की है बच्चा कि आ जाएंगे आपके, सेवेंटी बाई सेवेंटी बन जाते हैं। बहुत दिमाग जो लगाता है उसके नहीं बनते, बिकॉज पेपर सिंपल है, क्रिएटिविटी ज़्यादा जरूरत नहीं है। जो आपसे पूछा गया डिमांड पूरी कीजिए क्वेश्चन की और आगे बढ़ जाइए। आप यहाँ खोदने बैठ जाएंगे सर ये हो जाएगा तो सर वो हो जाएगा तो फिर वो यहाँ रिक्वायर्ड नहीं है। ठीक है बच्चा, डन, चलो गुड। सर आप खुद ही जवाब पूछते हैं और आप, आप खुद ही अपना जवाब का आंसर दे देते हैं, तो भाई क्या करें, रिकॉर्डिंग हो रही है तो मैं ही सवाल पूछूंगा एज अ स्टूडेंट और मैं उसका जवाब दे देता हूँ एज अ टीचर। एज्यूम कर लेता हूँ कि आप, आपके डाउट्स आ रहे होंगे, तो ये भी मेरा काम है कि भाई कैमरे की तरफ देख के एज्यूम कर लेना कि बच्चा इस मोमेंट पे ये डाउट के लेके बैठा, अच्छा ये डाउट आ गया बच्चे का, इस तरीके से बच्चा, ठीक है। मतलब ये ना हो कि आपको फील ना हो कि बस पढ़ा के निकल गया कि सर हमने बात सुनी नहीं, आपकी बात मैं सुन रहा हूँ बकायदा, कुछ कुछ समझ भी रहा हूँ। ठीक है बच्चों, चलिए आप करें ऐड इसको, करो सर ऐड। सपोज आपने ले लिया कोई भी अल्डिहाइड या कोई भी कीटोन, इसमें डाल दीजिए बच्चों, इसमें डाल दीजिए बच्चों C N minus, because H C N क्या देगा आपको, सी एन माइनस देगा, तो सी एन माइनस अटैक करेगा इस पे, ये जुड़ जाएगा R O minus H C N. पानी पिलाएंगे इसको, पानी पिलाएंगे तो बन जाएगा आर सी ओ एच। देख लीजिए, एक तरफ साइनाइड ग्रुप है, एक तरफ हाइड्रोक्सी ग्रुप अपने पास, अपने पास एक तरफ सी एन, एक तरफ हाइड्रोक्सी अपने पास आ जाएगा। तो ये आप कर लोगे ना अभी, तो किसको ऐड करना है सर, सोडियम बाइसल्फाइट को ऐड कीजिए। हाँ ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, अब इसकी बात कर लेते हैं। सोडियम बाइसल्फाइट, ठीक है, इसमें काम का कौन है, इसमें जो बाइसल्फाइट है, जो हाइड्रोजन सल्फाइट है, वो हमारा एज अ न्यूक्लियोफाइल काम करेगा। तो सपोज आपके पास अल्डिहाइड कीटोन कोई भी है, इसमें आप डालेंगे H S O three minus, तो यहाँ से मैं आपको मैकेनिज्म करके दिखा रहा हूं ताकि थोड़ा सा आपको याद रहे चीजें। आपके पास ही हो जाएगा बच्चा S O S O two H.
तो ये आपके पास बन जाएगा इस केस के अंदर। और इसको हम यूज करते हैं बेटा प्योरिफिकेशन के लिए। अगर आपको अल्डिहाइड या कीटोन प्योरीफाई करने हो तो इसको आप यूज करते हैं सोडियम बाइसल्फाइट वाले मेथड। प्योरीफाई मतलब आपके सैंपल में कोई एल्डिहाइड या कोई कीटोन है, मान लो कोई भी है, उसमें कुछ और भी एलिमेंट है, कोई एसिड है, कोई हलाइड है, कोई अल्केन है, तो आपको अलग करना है, तो उसके लिए आप प्योरीफाई करेंगे बच्चों। और प्योरीफाई कैसे करेंगे, मान लो मिक्सचर है, उसमें अल्डिहाइड भी है, उसमें बाकी एलिमेंट भी है जो आपको नहीं चाहिए, तो आप उसमें डाल देंगे सोडियम बाइसल्फाइट। चूंकि ये सोडियम बाइसल्फाइट न्यूक्लियोफिलिक एडिशन करेगा उस अल्डिहाइड के साथ, तो उसकी तो पीपीटी बन जाएगी बिकॉज उसके साथ रिएक्शन हो चुकी है, और जो बाकी गैंग पार्टिकल्स है, बाकी जो उसमें इम्प्योरिटी पार्टिकल्स हैं, वो तो कुछ करेंगे नहीं because they are not reactive towards this reagent, तो वो एज अ फिल्टर बाहर निकल जाएंगे। तो सेपरेशन करने के लिए, प्योरिफिकेशन करने के लिए आप इस रिएजेंट को इस्तेमाल करते हैं। चलिए डन। <clears throat> वैसे ही आप बहुत सारे एजेंट को बेटा ऐड कर सकते हैं, आप चाहो तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट को भी ऐड कर सकते हैं, करके देख लेते हैं। दिस इज सपोज ले लेते हैं किसी कीटोन को ले लेते हैं इस बार, कीटोन, इसमें डालो कोई भी Grignard reagent C H three M G B R मान लीजिए, तो इस पर डेल्टा नेगेटिव चार्ज आएगा, आर अल्कोहल बनेगा। कीटोन से अल्डिहाइड्स पर अगर आप अटैक करवाते हैं ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का तो अल्कोहल तैयार हो जाते हैं। ठीक है, कीटोन होगा तो सेकेंडरी या टर्शरी अल्कोहल बन सकते हैं, अल्डिहाइड होगा तो प्राइमरी अल्कोहल आप बना सकते हो। डन बच्चों, करके भी देख लीजिएगा। एडिशन ऑफ अल्कोहल, अब हम अल्कोहल को ऐसा न्यूक्लियोफाइल ऐड कर देंगे, अल्डिहाइड कीटोन होगा उसमें न्यूक्लियोफाइल ऐड करेंगे and that nucleophile will be from alcohol. Alcohol बनेगा एज अ न्यूक्लियोफाइल, उस पर अटैक करेगा किस पे, अल्डिहाइड कीटोन पे, और कंपाउंड्स बनेंगे। ठीक है, क्या बनेंगे सर, मान लीजिए अपने पास एक एल्डिहाइड है, इसमें डाला आपने alcohol in the presence of H plus medium that is HCl gas, और बन जाएगा आपके पास कंपाउंड। क्या बनेगा आओ करके देखते हैं। ये रहा बेटा आपके पास अल्डिहाइड, इसमें डालेंगे आप alcohol R dash O H, तो यहां से क्या बन जाएगा, R O minus O H positive R dash, ये बन जाएगा। अब ये जो ओ एच पॉजिटिव है, ये वाला एच, ये वाला एच यहां छोड़ के यहां निकल जाएगा, एक तरफ OH आ गया, एक तरफ OR आ गया, देख लीजिए आप। इसका नाम है, इसका नाम है बेटा हेमी एसिटल, इसको बोलते हैं बेटा जी, बहुत इंपॉर्टेंट नाम है इसका ये, हेमी एसिटल, हेमी एसिटल इसका नाम है। हेमी मतलब एक तरफ OH एक तरफ OR। अगर हम एक और मॉलिक्यूल यूज करते हैं, अगर हम ये रिएक्शन एक बार और करवाते हैं तो हमें मिल जाएगा एसिटल, हमें मिल जाएगा एसिटल। एसिटल मतलब जब इधर भी OR और इधर भी OR आ जाए, दोनों तरफ OH आ नहीं सकते पर OR OR आ जाएंगे, that will be acetal. अच्छा करके देखेंगे, don't worry अभी। यानी कि और ये रिएक्शन रिवर्सिबल बेटा, this reaction is reversible, this reaction is reversible. क्यों? यहां से <clears throat> ये लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन वापस आएंगे तो ये बॉन्ड ब्रेक हो सकता है, तो this reaction is reversible, वापस आप बना सकते हैं अपने रेस्पेक्टिव अल्डिहाइड या कीटोन को। और हेमी एसिटल उतना स्टेबल भी नहीं है, जनरली रिएक्शन वापस बैक मार जाती है, it is not that much stable, reaction वापस आ जाती है। पर यहां से बेटा आप फर्दर रिएक्शन कर सकते हैं, एक बार और यूज कर सकते हैं अपना अल्कोहल के मॉलिक्यूल को, और बेटा आपको मिल जाएगा इस टाइम पे O R dash O R dash, that is acetal. Aldehyde होगा तो एसिटल बनेगा, कीटोन होगा तो कीटल बनेगा, हेमी कीटल, हेमी या ketal in case of ketone as a starting material. अगर अल्डिहाइड है तो एसिटल या हेमी एसिटल बनने वाला है। तो हर एक कार्बन में दोनों तरफ ओ आर ओ आर है, it is acetal, O H O R है, हेमी एसिटल, बस इतनी सी पहचान है। एक सवाल करके देख लीजिए आप। <coughs> यहां देखिए, मान लीजिए इसमें मैंने डाल दिया इथाइलिन ग्लाइकोल, वो क्या होता है C H two O H, C H two O H. पहचानना आपको exam में कि इथाइलिन ग्लाइकोल मतलब अल्कोहल, दो अल्कोहल चाहिए आपको, इसमें दोनों अल्कोहल एक ही मॉलिक्यूल में है, मामला गर्म हो चुका है, कीटोन तैयार है, ठीक है। पहले कीटोन ड्रॉ कर लीजिए। अगर दो डिफरेंट मॉलिक्यूल होते हैं अल्कोहल के तो पहले एक अटैक करेगा फिर दूसरा अटैक करेगा, ओ आर ओ आर। अब दोनों एक ही सिस्टम के अंदर आ चुका है ओ एच ओ एच, तो क्या हो जाएगा, पहले वाले ने अटैक किया और वो उसका दूसरा पार्ट अल्कोहल उसी मॉलिक्यूल में, उसने भी अटैक कर दिया। देख लीजिए आप, दिख गया आपको ओ आर ओ आर, यानी कि एक साइक्लिक कंपाउंड मिल गया आपके पास। यही तो है, एक दो तीन चार, that is acetal या कीटल बोलेंगे इसको, बिकॉज कीटोन है अपने पास। देख लीजिए आप, अगर आप चाहते हो सर ये कंपाउंड थोड़ा सा अजीब लग रहा है सर, क्या करें, इसमें डाल दो एच प्लस, वापस ये बन जाएगा। रिवर्सिबल है, कहता हूँ मैं आपको, this reactions are reversible in nature. Because ये जो साइक्लिक कंपाउंड आपने बनाए, ईथर बनाया है, ये ईथर एसिडिक मीडियम में स्टेबल नहीं है, ये वापस से कीटोन या अल्डिहाइड में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। बट ये चीज़ थोड़ी सी आपको पता होनी चाहिए, बिकॉज थोड़ा सा ये बेटा NCERT में मेंशन कर रखा है, दैट इज इथिलीन ग्लाइकोल डालेंगे तो ये बन जाएगा, ठीक। चलिए अब कुछ, कुछ, कुछ डेरिवेटिव्स और ऐड करते हैं, कुछ न्यूक्लियोफाइल और ऐड करते हैं बेटा, ठीक है। अब हम जनरलाइज करेंगे बेटा न्यूक्लियोफाइल को। N H two Z, Z की जगह कुछ भी हो सकता है बेटा, जेड की जगह एच हो जाएगा तो अमोनिया बन जाएगा, जेड की जगह ओ एच हो जाएगा तो N H two O H बन जाएगा, that is हाइड्रोक्सिलामीन। जेड की जगह एन एच टू हो जाएगा तो N H two N H two बन जाएगा, दैट इज हाइड्राजीन। तो जेड की जगह बेटा हम कुछ भी ग्रुप डाल सकते हैं तो वो उस डिफरेंट टाइप का, अ, न्यूक्लियोफाइल बन जाएगा, ठीक है सर। क्या यहाँ पे लोन पेयर है? हाँ सर, तो न्यूक्लियोफाइल बन चुका है, ठीक। अब देखिए ध्यान से आप, ये टेबल पूरा आपके NCERT में गिवन है, अच्छे तरीके से गिवन है, बढ़िया गिवन है अपने पास कि अगर उस एच के जगह पे, अगर उस जेड के जगह पे एच हो जाएगा तो अमोनिया बन जाएगा, बोलो। अगर अमोनिया बन जाएगा तो क्या मिलेगा? ये मिलेगा आपको। क्या बनेगा उसका? इमीन। ये क्या होता है? इमीन तो है, बताया था अभी मैंने आपको, दिस इज इमीन, रास्ते में जो बनेगा अपने पास। अच्छा, अगर उस जेड की जगह पे आर हो जाएगा तो क्या बन जाएगा? अमाइन बन जाएगा, N H two R, that is amine, R N H two, और बन जाएगा बेटा C double bond N R. यानी अगर आपको मैं समराइज करूं, छोटा सा समराइज करूं बच्चा, तो अगर आप ऐसे मेरी बात नहीं पकड़ पा रहे हो, बिकॉज इसका अगला स्टेप वही है, यहां से वाटर निकल जाएगा एच और ओ एच, और वाटर निकलते बेटा आपके पास ये बन जाएगा, वाटर रिमूव कर दीजिए। तो कुछ भी नहीं करना आपको, ये अमोनिया कंपाउंड, ये जो एन कंपाउंड दिखाई देंगे बेटा, तो सी डबल बॉन्ड ओ लगाइएगा आप, इसमें डालिएगा N H two Z. Simply आपको वाटर निकाल देना है, यहां से ओ, यहां से एच टू, बस बाकी जोड़ दीजिए, बाकी एज इट इज जोड़ दीजिए।
अगर यहाँ एच हो जाएगा तो क्या बन जाएगा, एमीन। अगर यहाँ आर हो जाएगा तो क्या बन जाएगा, वो सब अब बता रहा था मैं आपको, देख लीजिए। एच है तो बेटा इमीन बन जाएगा, आर है तो क्या बन जाएगा अपने पास, that is Schiff base, it is also imine, ये भी इमीन है बेटा, इसका नाम है स्किफ बेस। अगर NH2 के Z के जगह पे OH आ जाएगा तो इसको बोलते हैं हाइड्रोक्सिल अमीन बेटा, इसका नाम है हाइड्रोक्सिल अमीन, तो बन जाएगा ये चीज, that is oxime. तो टेबल आपको पूरा एज it is observe करना होगा। अगर डाल देंगे हाइड्राजीन तो क्या है, NH2 NH2, तो एक NH2 आपको यहां नजर आएगा, इसका नाम क्या है, हाइड्राजोन, तो हाइड्रोजन से हाइड्राजोन बनेगा। फिर आप डाल, डाल देंगे फिनाइल हाइड्राजीन, क्या बनेगा, फिनाइल हाइड्राजोन। यानी कि बेटा आपके पास डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस हैं न्यूक्लियोफाइल ऐड करने का उस Z के जगह पे। आप Z के जगह भी ये सब रिप्लेस करते जाएंगे इन चीजों को, तो इनके वो नाम ये हो जाएंगे और स्ट्रक्चर्स ये बनने वाले हैं बच्चा। इसमें से ये वाला रेलेवेंट है, कौन सा, लास्ट वाला, NH2 CONH2, ये देखिए आप NHCONH2, तो क्या हो जाएगा NH2 NH CONH2, इसको बोलेंगे सेमी कार्बाजाइड। आफ्टर the attack ये बन जाएगा सेमी कार्बाजोन, ये रहा बेटा सेमी कार्बाजोन। अब इसमें exam में सवाल आता है कि भाई ये आपका सेमी कार्बाजाइड है, कंप्लीट रिएजेंट बेटा आपका ये है, ये आपका कंप्लीट रिएजेंट है बेटा। अब exam में सवाल आता है कि ये वाला, ये वाला नाइट्रोजन अटैक करेगा एज अ न्यूक्लियोफाइल या फिर ये वाला अटैक करेगा एज अ न्यूक्लियोफाइल। तो सिंपल सी बात है, ये वाला करेगा। क्यों सर? Because इसके लोन पेयर तो यहाँ मजे ले रहे हैं रेजोनेंस के, इसके लोन पेयर भी मजे ले रहे हैं रेजोनेंस के, तो ये दोनों तो रेजोनेंस का सुख उठा रहे हैं, उनको मतलब ही नहीं है कि किस पे अटैक करना है, ये फ्री है अटैक कर देगा, ठीक है। So this was your nucleophilic addition reactions बच्चों, ठीक है बच्चा। तो भाई आगे बढ़ते हैं, ठीक है, हम यहाँ तक बात कर चुके थे। तो हमने भाई सारी बातें कर ली रिगार्डिंग अल्डिहाइड कीटोन्स की, उसमें आ, उसको प्रिपेयर कैसे करते हैं, उसका प्रॉपर्टीज एंड केमिकल रिएक्शंस क्या रहेगी, specially with regard to nucleophilic addition reaction. अब कुछ बेसिक बातें उसमें बची हुई हैं, ध्यान दीजिएगा। फर्स्ट है बच्चा रिडक्शन टू हाइड्रोकार्बन्स, कि अल्डिहाइड कीटोन्स का रिडक्शन करेंगे तो क्या हो जाएगा अपने पास। तो भाई अगर आप अल्डिहाइड कीटोन को रिड्यूस करोगे, जैसे आप यूज कर सकते हैं N A B H four बताया था, या आप यूज कर सकते हैं लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड, तो बन जाएंगे अल्कोहल वगैरह। लेकिन वो तो अल्कोहल बनाने, बनाने के लिए अपने पास रहेंगे बच्चों। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आप अपने अल्डिहाइड कीटोन को हाइड्रोकार्बन में कन्वर्ट कर दें तो उसका भी तरीका है। दो नेम रिएक्शंस आपके पास रहेंगे। फर्स्ट है बच्चों अपने पास Wolff Kishner reaction and second है बच्चों अपने पास क्लेमेंसन रिडक्शन। ये दो नेम रिएक्शन है जिससे आप बेटा क्या करेंगे, आप किसी भी अल्डिहाइड कीटोन को डायरेक्टली, डायरेक्टली कन्वर्ट कर देंगे हाइड्रोकार्बन अल्केन्स के अंदर। किसके अंदर बेटा? अल्केन्स के अंदर, ठीक है। ये है बेटा अपने पास क्या, This is Wolff, this is Clemmensen reduction, this is Clemmensen reduction, zinc H G H C बेटा, this is Clemmensen reagent. तो यहाँ से क्या बन जाएगा, you will get your hydrocarbon, you will get your hydrocarbon. Simply आप, आपको मिल जाएगा अपना हाइड्रोकार्बन इस प्रकार से, ठीक है। ये कौन सी रिएक्शन है बेटा अपने पास, ये हाइड्रोजीन है, हाइड्राजीन और अपने पास है KOH in presence of ethylene glycol. तो दिस, इन दोनों के बाद बेटा आपको जो मिलेगा दैट विल अगेन अल्केन। इसको बोलते हैं, ये जो रिएजेंट है बेटा इसको बोलते हैं वुल्फ किश्नर। अब एग्जांपल लेके समझाता हूं, डोंट वरी। किसी भी अल्डिहाइड कीटोन के बेटा आप रिएक्शन करवाएँगे इन दोनों के साथ तो आपको रेस्पेक्टिव अल्केन्स मिलने स्टार्ट हो जाएँगे। एक एग्जांपल ले लेते हैं, क्लैरिटी आ जाएगी। For example C S three C H O ethanal है, इसमें डालिए Clemmensen, zinc H G H plus, क्या मिल जाएगा, इथेन। क्या मिल जाएगा बेटा, इथेन मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा, ethane. You will get ethane अपने पास, C S three C S three. इसी में डाल दीजिए वुल्फ किश्नर का मसाला, that is hydrazine N H two N H two in basic medium that is K O H. तो क्लीमेंसन के अंदर बेटा एसिडिक मीडियम है एच प्लस, और वुल्फ किश्नर के अंदर बेटा अपने पास के ओ एच बेसिक मीडियम है, लेकिन we will get same product same alkane. यानी कि अगर आपको अपनी अल्डिहाइड कीटोन को डायरेक्टली कन्वर्ट करना हो अल्केन्स के अंदर, हाइड्रोकार्बन के अंदर, तो आप ध्यान रखेंगे रिडक्शन का, that is Wolff Kishner and Clemmensen reduction. Done. अब बेटा बात करेंगे ऑक्सीडेशन के बारे में कि साहब ऑक्सीडेशन कर सकते हैं क्या? जी हाँ बेटा, आप अल्डिहाइड का तो इजीली कर सकते हैं ऑक्सीडेशन, कीटोन्स का थोड़ा डिफिकल्ट है ऑक्सीडेशन करना, बिकॉज कीटोन्स के ऑक्सीडेशन में अक्सर आपको वो वाला बॉन्ड ब्रेक करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आपका सीओ कार्बोनिल बॉन्ड बेटा ब्रेक हो जाएगा in case of ketones. Aldehydes का ऑक्सीडेशन काफी आसान रहेगा। तो क्या बनेगा सर? तो बेटा आपके अल्डिहाइड या कीटोन्स का ऑक्सीडेशन के बाद जो बनेगा that will be carboxylic acid, because they are this, these carboxylic acid are the highest oxidised product. शुरू में क्या होता है, अल्कोहल होता है, उसका ऑक्सीडेशन से क्या मिलेगा, अल्डिहाइड या कीटोन मिलेगा। उनका फर्दर ऑक्सीडेशन कर दोगे तो Carboxylic एसिड मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ मिल जाएगा बेटा आपको Carboxylic एसिड। सिंपल है अपने पास, in case of aldehyde simple आप किसी स्ट्रॉन्ग एजेंट यूज कर सकते हैं। For example you can use K M N O four, you can use K two C R two O seven, ये सारे आपको ये वाला चीज करवा के दे देंगे अपने पास। अगर आपके पास कीटोन है बेटा तो कीटोन का भी आप ऑक्सीडेशन कर सकते हैं, बस आपका यहाँ से ये वाला बॉन्ड क्लीव हो जाएगा और इस तरफ एक एसिड बनेगा, इस तरफ दूसरा एसिड बन जाएगा।
ये रहा बेटा, लाइक दिस, लाइक दिस। यानी कि कीटोन्स का बेटा क्लीवेज आसान नहीं है, बिकॉज बोन तोड़ना पड़ेगा और कीटोन्स के लिए बहुत विगरस कंडीशन चाहिए होती है बेटा, इसलिए कीटोन्स का ऑक्सीडेशन आपके सामने नहीं आने वाला बहुत ईजिली, बहुत कॉमन नहीं है अपने पास। अल्डिहाइड्स का ऑक्सीडेशन बड़ा, बड़ा ही कॉमन है, इजीली आप किसी भी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट को यूज करके ये वाला काम कर सकते हैं। स्टिल जो मैं कह रहा हूँ बेटा, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन से यूज करेंगे आप, यूज कर सकते हैं बेटा <clears throat> K N O four, very strong oxidising agent, K two C R two O seven, या आप यूज कर सकते हैं जोन्स रिएजेंट। जोन्स रिएजेंट क्या होगा, chromic acid, H two C R O four, उसको बोलते हैं Jones reagent, that is chromic acid अपने पास। तो ये तीनों ही स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है जो ये वाला काम कर सकते हैं, ठीक है। अब सर आपने बहुत कुछ प-, बताया अल्डिहाइड कीटोन के बारे में, एक बात आपने बताई नहीं सर कि सर अल्डिहाइड और कीटोन को आपस में कैसे अलग करेंगे सर, मुझे कैसे पता कि इस बीकर में अल्डिहाइड है कीटोन है? इतना तो मुझे पता है कि बोथ आर कार्बोनिल कंपाउंड्स, अगर दोनों कार्बोनिल कंपाउंड हैं तो इसमें से अल्डिहाइड कौन सा है और कीटोन कौन सा है, कैसे इनको मैं डिस्टिंग्विश कर पाऊंगा। Again very important question for exams. दो टेस्ट हम परफॉर्म करेंगे, ये दोनों टेस्ट अगर हम करते हैं तो हम पता लगा पाएंगे कि गिवन सब्सटेंस अल्डिहाइड है या कीटोन है। कार्बोनिल है ये तो पहले से पता है, अब उस कार्बोनिल के अंदर अल्डिहाइड है या कीटोन है उसके लिए हम दो टेस्ट परफॉर्म करेंगे। कोई भी एक टेस्ट कर सकते हैं पर अपने पास दो टेस्ट अवेलेबल हैं। First is Tollens test, second is Fehling solution test. Tollens reagent test, second is Fehling's solution test बच्चों। और दोनों ही टेस्ट अल्डिहाइड को डिस्टिंग्विश कर देंगे, डिफरेंशिएट कर देंगे कीटोन से। कीटोन ये दोनों टेस्ट परफॉर्म नहीं करते हैं, अल्डिहाइड दोनों ही टेस्ट में पास हो जाते हैं, दोनों ही टेस्ट को पॉजिटिव शो करते हैं। टेस्ट कौन से हैं? Tollens reagent test and Fehling solution test अपने पास। पहले हम बात करें बेटा टोलेंस टेस्ट के बारे में। तो टोलेंस रिएजेंट क्या है बेटा? ये सिल्वर AgNO3, यानी कि अमोनिकल सिल्वर आपके पास जो है बेटा उसको बोलते हैं Tollens reagent. And Tollens reagent जो अपने पास अमोनिकल सिल्वर है, it is a mild oxidising agent. अगर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है तो क्या करेगा सर, ये अल्डिहाइड को, अल्डिहाइड को कन्वर्ट कर देगा किसमें, Carboxylic एसिड में। लेकिन मैंने क्या बोला, it is a mild oxidising agent, तो इतनी ताकत नहीं है कि ये किसी कीटोन को कन्वर्ट कर दे, बिकॉज कीटोन को कन्वर्ट करने के लिए बहुत ज़्यादा विगरस कंडीशन चाहिए, हाई हीटिंग चाहिए, बहुत स्ट्रॉन्ग एजेंट चाहिए।
और ये जो टोलेंस रिएजेंट है, फेलिंग सोल्यूशन है, they are mild oxidising agent. तो यहाँ फर्क आ जाता है कि कीटोन तो पास हो जाए, सॉरी अल्डिहाइड तो पास हो जाएँगे because they can easily get oxidised, and ketone which can not be easily get oxidised वो यहाँ फंस जाएँगे बिकॉज उनका ऑक्सीडेशन के, के लिए आपको तगड़े इंसान चाहिए, तगड़े रिएजेंट चाहिए। और ये माइल्ड फाइल्ड है, इनसे कुछ हो नहीं पाएगा, ये चुपचाप अल्डिहाइड कर देंगे, कीटोन को एज इट इज छोड़ देंगे। तो दिख जाएगा भाई किसी बीकर में टेस्ट हो गया तो वो अल्डिहाइड है, जिस बीकर में नो रिएक्शन हुई है that will be your ketone. So ketone does not give this test. Done है। तो ये अपने पास था बेटा टोलेंस रिएजेंट टेस्ट, या इसका एक और नाम है बेटा सिल्वर मिरर टेस्ट। या आपने स्कूल के लैब में परफॉर्म किया होगा, अगर किया है तो मुझे कमेंट बताना कि हाँ सर किया तो था लेकिन वो सिल्वर मिरर बना नहीं। टेस्ट ट्यूब के नीचे बेटा आप देखते हो तो एक सिल्वर मिरर बन जाता है। टेस्ट ट्यूब में आप एक काम पर, जब परफॉर्म करते हो बेटा तो टेस्ट ट्यूब के नीचे की तरफ बेटा आपको एक सिल्वर मिरर नजर आएगा, एक सिल्वर की लाइनिंग नजर आएगी। ऐसा नजर आती नहीं, बहुत रेयर है, फिर भी हाँ हाँ सब लोग बोलते थे नजर आ गई नजर आ गई, तो लैब में हो जाता है, टेस्ट हो गया भाई, एक आध का आ गया तो ठीक है, काम चल जाता है। मतलब हम तो भाई ट्वेल्थ में मुझे याद आ रहा है कि स्कूल में करवाया गया था, लेकिन आया तो था नहीं कुछ यार, पता नहीं क्यों नहीं आया सर, हो सकता है पानी मिला दिया, क्या पता यार रिएजेंट का नाम भी क्या दे रखा था, इतना कौन से भले हैं वो लोग। बट आप समझिए कि हाँ भाई इसमें इसका नाम क्या है, सिल्वर मिरर टेस्ट या टोलेंस रिएजेंट टेस्ट। ठीक, कौन देगा? Only aldehyde. अगला टेस्ट कौन सा है? फेलिंग सोल्यूशन टेस्ट। कौन देगा? Only aldehyde. इधर भी बेटा आपका बन जाएगा कार्बोक्सिलेट सॉल्ट, दोनों में ही आपको मिलेगा कार्बोक्सिलेट सॉल्ट। और सॉल्ट को आप पानी पिला के एसिड बना सकते हैं, या बोल दीजिए एसिड बन चुका है बिकॉज पानी पिलाना बचा हुआ है सिर्फ। सो फेलिंग टेस्ट हो बेटा, फेलिंग टेस्ट में अपने पास कॉपर का हम सोल्यूशन यूज करते हैं। फेलिंग रिएजेंट दो टाइप के होते हैं, Fehling solution A and Fehling solution B. उनको ऐड करके एक फेलिंग रिएजेंट तैयार किया जाता है फेलिंग टेस्ट के लिए अपने पास। तो फेलिंग टेस्ट हो गया या टोलेंस टेस्ट हो गया, they are both given by only only aldehyde. Ketone does not give this test. I think it is very very clear कि हम क्या बात कर रहे हैं बच्चा। थर्ड है बेटा, अगेन इसको मार्क कर लीजिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट, आयोडोफॉर्म टेस्ट। इसका बेटा नाम है आयोडोफॉर्म टेस्ट, इसका नाम बेटा नाम है आयोडोफॉर्म रिएक्शन या आयोडोफॉर्म टेस्ट। अगर आयोडीन है तो उसको बोल देंगे आयोडोफॉर्म, या फिर बोलते हैं कॉमनली हैलोफॉर्म टेस्ट फॉर हेलोजन्स। कभी कभी for in place of iodine chlorine भी हो सकता है, तो क्लोरोफॉर्म बोल सकते हैं या फिर बोल सकते हैं iodoform test, C H I three. इसमें क्या करते हैं बेटा, इसमें लेंगे बेटा आप अल्डिहाइड कीटोन, उसमें डालेंगे क्या, उसमें डालेंगे N A O H plus अपना आयोडीन हेलोजन। और बेटा N A O H plus iodine क्या बनेगा, तो बेटा आपका मिल, गरम गरम मिल जाएगा एन ए ओ आई।
ये रहा NaOX। तो ये जो आपके सामने लिखा हुआ है NaOX, हो सकता है सीधा लिखा हो NaOI या फिर ऐसे लिखा होगा NaOH plus I two, तो समझ जाएगा इन दोनों से यही मिलने वाला है अपने पास। ठीक है, क्या बनेगा सर, यहाँ से बॉन्ड तोड़ दीजिएगा, यहाँ से बॉन्ड तोड़ दीजिएगा और मिल जाएगा, यानी कि इस, इस वाले पार्ट का कर देंगे आप ऑक्सीडेशन, बन जाएगा बेटा कार्बोक्सिलेट सॉल्ट, और वो सी एच थ्री को जो हमने निकाला था वहां से सी एच आई थ्री बन जाएगा, एंड सी एच आई थ्री की एक येलो पीपीटी बनती है। ये येलो पीपीटी आपको कंफर्म कर देगी कि आयोडोफॉर्म टेस्ट पॉजिटिव हो चुका है। अब ये कौन टेस्ट देते हैं, ये अल्डिहाइड भी दे सकते हैं, कीटोन भी दे सकते हैं अपने पास। This test can be given by aldehyde as well as ketone and ethanol, alcohol भी ये वाला टेस्ट दे सकते हैं। इस टेस्ट की बस एक पहचान है बस, कि फ्री मिथाइल होना चाहिए, आपके कार्बोनिल ग्रुप के साइड में फ्री मिथाइल होना चाहिए। क्या ये मिथाइल फ्री है? हाँ सर, फ्री मतलब यहाँ पे वो कार्बन चेन ना हो, इस तरफ कोई भी कार्बन चेन ना हो, वो सी एच थ्री फ्री हो और वो डायरेक्टली जुड़ा हो कार्बोनिल कार्बन के साथ। अगर फ्री मिथाइल ग्रुप है तो वो पक्का से आपको आयोडोफॉर्म टेस्ट देगा और उसकी येलो पीपीटी आप कंफर्म करेंगे। एग्जाम्पल कौन कौन देगा आपसे पूछ लो exam के अंदर, क्या ये आयोडोफॉर्म टेस्ट देगा? क्या आपका एसीटोन देगा? हाँ, फ्री मिथाइल है, आराम से देगा, कोई दिक्कत नहीं है। क्या ये इथेनॉल देगा? क्या फ्री मिथाइल है? हाँ देगा। I hope you are getting my point कि फ्री मिथाइल का मीनिंग क्या है। अगर फ्री मिथाइल है तो काम बनेगा। क्या बेंजल्डिहाइड ये वाला टेस्ट देगा? बेंजल्डिहाइड के पास फ्री मिथाइल अवेलेबल नहीं है, इस टेस्ट को ये परफॉर्म नहीं करेगा। क्या एसिटोफिनोन ये वाला टेस्ट देगा? लग तो रहा है सर, एसिटोफिनोन के पास कुछ तो गजब की बात है। क्या सर फ्री मिथाइल है? देगा? हाँ देगा। बेंजोफिनोन उसके पास मिथाइल नहीं है, वो नहीं देगा। तो अगर फ्री मिथाइल अवेलेबल है और वो डायरेक्टली जुड़ा हुआ है कार्बोनिल कंपाउंड के साथ, तो वो इस टेस्ट को परफॉर्म करेगा। I think इसके बाद इसका सवाल कोई भी आएगा निकाल लोगे आप। <coughs> आइए कुछ क्वेश्चंस करते हैं, इसके बाद अल्डोल और कैनिज़ारो की बात करेंगे। चलिए क्या बनेगा, ट्राई करते हैं बच्चों। इसमें ये एसिटोफिनोन है, इसमें डाला आपने ये वाला two four D N P, that is two four dinitro phenyl hydrazine. तो इसमें ये जो एन एच टू का लोन पेयर है बेटा, ये अटैक मारेगा कार्बोनिल पे। ठीक है, सारा काम हो जाएगा। मैं आपको मैकेनिज्म दिखा नहीं रहा हूं, आपको पता है कि कुछ नहीं करना होता, पानी बाहर निकालना होता है हमें, बस पानी वहां से बाहर निकालना होता है और डबल बॉन्ड एन आ जाएगा और पीछे तो आप जानते हैं सारा गेम चलेगा।
देख लीजिए आप, यहाँ पे NO2, यहाँ पे NO2 अपने पास, ये बन जाएगा अपने पास। इसका टू, इसका जो ऑरेंज रेड पीपीटी बन जाती है तो इसको टू फोर डीएनपी बोलते हैं। टू फोर माने टू और फोर अपने पास क्या हो जाएगा अपने पास, डाइनाइट्रो अपने पास, टू फोर डीएनपी टेस्ट। इसका नाम बेटा two four DNP, two four dinitro phenyl hydrazine. तो इसकी ऑरेंज कलर की पीपीटी या रेडिश कलर की पीपीटी बन जाती है। तो कई बार इसको भी टेस्ट बोल दिया गया है टू फोर डीएनपी टेस्ट। वही अल्डिहाइड देंगे कीटोन देंगे, बिकॉज वही रिएक्शन है, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन है। पहचाना आपने, NaOH प्लस I to क्या देगा सर, बॉन्ड टूट जाएगा यहाँ से, तो जो पार्ट बचा है उसका तो एसिड सोल्ट बन जाएगा और सी एच थ्री का बन जाएगा C H I three, that is a yellow precipitate. Done. H two C R O four, it is a chromic acid, strong oxidising agent है, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है बच्चा, तो क्या करेगा, बॉन्ड ब्रेक कर देगा, बॉन्ड क्लीव हो जाएगा अपने पास। और बॉन्ड क्लीव हो जाएगा बच्चा तो क्या हो जाएगा अपने पास, अगर बॉन्ड क्लीव हो जाएगा अपने पास तो क्या हो जाएगा बच्चा, कीटोन है तो आपको एसिड ही मिलने वाला है, आपको यहां से बेंजोइक एसिड मिल जाएगा इस प्रकार से अपने पास, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक एग्जाम्पल्स थे बच्चा कि जहां पे आपको ऑक्सीडेशन वगैरह क्या कुछ प्रैक्टिस मैंने करवा दी। The most important reaction of this chapter is aldol condensation reaction. समझ गए ध्यान से कि अल्डोल कैसे परफॉर्म किया जाता है। तो बेटा अल्डोल के अंदर हम यूज करते हैं अल्डिहाइड या कीटोन, साथ में डालते हैं कोई गर्मा गर्म बेस, NaOH, KOH, कोई भी आप बेस यूज कर सकते हैं अपने पास। लेकिन कौन सा अल्डिहाइड और कौन सा कीटोन यूज करेंगे वो बात इंपॉर्टेंट है अपने पास। भाई देखो ध्यान से, ये है कार्बोनिल ग्रुप, इसके साइड में कार्बन रहेगा कोई ना कोई, जी सर। अगर उस कार्बन पे कोई भी H अवेलेबल है तो हमको उस H को निकालना है। ये ग्रुप के साइड वाला कार्बन बेटा बोलेंगे अल्फा कार्बन, ग्रुप के जस्ट बाजू वाला कार्बन जो होगा बेटा उसको बोलेंगे अल्फा कार्बन। और अल्फा कार्बन पे क्या बोला मैंने, इस अल्फा कार्बन पे कम से कम एक H अवेलेबल होना चाहिए, at least one alpha carbon H या one alpha H must be there. अगर वहां पे अल्फा H नहीं है तो आपकी डिफिकल्टी, आपको वहां डिफिकल्टी बेटा हो सकती है, ठीक है। क्या बोला बेटा मैंने, अगर वहां पे अल्फा एच अवेलेबल नहीं है बेटा तो आपको डिफिकल्टी हो सकती है। चलिए <clears throat> ठीक है बच्चा, तो फिर नहीं होगा, अगर अल्फा एच नहीं है तो अल्डोल नहीं होगा, क्या होगा फिर? कैनिजेरो हो जाएगा। क्या बात कर रहे हैं सर, देखेंगे क्या इसमें अल्फा एच है? हाँ सर, ये ग्रुप वाला कार्बन है, इसके बाजू ये वाला अल्फा कार्बन है, उस पर तीन तीन एच है सर, कम से कम एक एच होना चाहिए। तो थोड़ा सा मैकेनिज्म दिखाएँगे सर? हाँ बिल्कुल भैया, देखो ध्यान से आओ, ये है कार्बन ग्रुप, उसके बाजू वाला कार्बन अल्फा कार्बन है, उस पर कम से कम एक एच होना चाहिए, कम से कम एक एच, एक होगा तभी काम चल जाएगा। इसमें डालेंगे बेस ओ एच माइनस, क्या हो जाएगा? बेस है तो बेस H plus निकालना चाहेगा, बेस बेटा क्या करेगा, इस H plus को यहाँ से निकाल लेगा। अच्छा, H plus को निकाल लेगा तो क्या बनेगा? कार्बन कार्बन अनायन बनेगा बेटा, क्या बनेगा? कार्बोअनायन बनेगा, कार्बोअनायन बनेगा अपने पास। और एक कार्बोअनायन स्टेबल हो सकता है, क्यों? Because यहाँ से वो रेजोनेंस करके इनोलेट बना सकता है। यहाँ से ये कार्बोअनायन बेटा अपने आप को स्टेबलाइज कर सकता है और यहाँ से इनोलेट बना सकता है, यहाँ से वो इनोलेट बना सकता है बेटा, इसको बोलते हैं इनोलेट, इनोलेट आयन। तो जो कार्बोअनायन है बेटा काफी ज्यादा स्टेबल भी है और यहाँ से ये इनोलेट बना सकता है अपने पास, यानी कि इनके बीच में रेजोनेंस चलता रहेगा। और जैसे आपको मिल गया कार्बोनायन, और कार्बोअनायन के एक न्यूक्लियोफाइल है, बस न्यूक्लियोफाइल का जुगाड़ करना था, आपने कर लिया। इलेक्ट्रोफाइल कहाँ है सर? इसके अब क्या इस उस बीकर के अंदर क्या एक ही मॉलिक्यूल है इसका? नहीं सर, इसके तो पचास मॉलिक्यूल होंगे, कोई भी एक मॉलिक्यूल हिम्मत करके बनाएगा कार्बोनायन, बाकी वेट कर रहे हैं कि आओ अटैक मारिए। तो यहाँ पे क्या ले रखा आपने? आपने ले रखे दो मॉलिक्यूल, यानी दो में से एक मॉलिक्यूल का तो आपने बना दिया कार्बोनायन, न्यूक्लियोफाइल बना दिया, और एक तो कार्बोनिल कार्बन के साथ है, यानी कि वो प्योर इलेक्ट्रोफाइल की तरह बैठा हुआ है। तो ये कार्बोनायन जो बना है उस पर अटैक मार देगा सेकंड स्टेप के अंदर। तो ये इसको आप मैकेनिज्म का फर्स्ट स्टेप कह सकते हैं। अब जो गर्म गर्म न्यूक्लियोफाइल तैयार हुआ है उससे आप अटैक करवा दीजिए इस कार्बोनिल कार्बन पे, अटैक करा दे सर, करा दीजिए, देख लीजिए आप, डन। क्या बनेगा? बस आराम से जो कर रहा है बस स्टेप फॉलो कीजिए आप और बॉन्ड चेक करते रहिए आप बस। यहां से O minus, यहां से सी एच टू जुड़ गया, पीछे सी एच ओ आ गया। O minus है, पानी से H plus लेंगे, ओ एच बन जाएगा। ये बन गया आपके पास बीटा हाइड्रोक्सी कार्बोनिल कंपाउंड। ये अल्फा कार्बन है, ये बीटा कार्बन है, अल्डोल रिएक्शन के बाद क्या बनता है? बीटा हाइड्रोक्सी कार्बोनिल कंपाउंड बनता है, पर कंडेंसेशन बची है अभी, इट इज aldol condensation. तो कंडेंसेशन में वाटर बाहर निकालना होता है गर्म करने के बाद। सो, जब हीट करेंगे बच्चा, इसको जब गर्म कर देंगे बच्चा, जब इस प्रोडक्ट को हम हीट कर देंगे, गर्म कर देंगे, तो एक वाटर मॉलिक्यूल यहाँ से बाहर निकल जाएगा। कंडेंस, कंडेंसेशन मतलब क्या हो जाएगा बेटा, उसको आप हीट करके वहाँ से वाटर को बाहर निकाल देंगे। वाटर में एक OH यहाँ से निकलेगा और इस पे अल्फा पे एक H बाहर निकालेंगे यहाँ से, यानी कि यहाँ से OH और बेटा यहाँ से एक H बाहर निकल जाएगा, और H और OH वाले कार्बन के बीच में, H और OH वाले कार्बन के बीचों बीच में एक डबल बॉन्ड आ जाएगा। देख लीजिए, ये आपका है aldol condensation product, final product आपके पास। सर यहाँ पे भी H अवेलेबल है, आपने यहाँ से OH और यहाँ से H क्यों नहीं निकाला? अगर मैं यहाँ से डबल बॉन्ड बना दूँगा तो वो डबल बॉन्ड का इस CHO के साथ रेजोनेंस नहीं हो पाएगा। अब ये वाला डबल बॉन्ड इस CHO के साथ रेजोनेंस कर सकता है, कॉन्जुगेशन कर सकता है, तो it will get more stability. तो ये हमारा फाइनल प्रोडक्ट है इस रिएक्शन का। इसको बोलते हैं सेल्फ अल्डोल। सेल्फ माने कि आपका एक ही मॉलिक्यूल था, उसी में से कुछ मॉलिक्यूल्स ने न्यूक्लियोफाइल तैयार किया और उसी पे अटैक कर दिया। क्रॉस अल्डोल क्या हो जाएगा कि दो डिफरेंट मॉलिक्यूल्स है, एक अल्डिहाइड वन है, एक दूसरा कोई अल्डिहाइड है या दूसरा कोई कीटोन है, तो एक बनाएगा आपका न्यूक्लियोफाइल, दूसरे पे अटैक मार देगा, या दूसरे बनाएगा न्यूक्लियोफाइल, इस पे अटैक मार देगा। तो वहाँ पॉसिबिलिटी बहुत सारी हो जाएँगे आपके पास। अगर दो डिफरेंट, अ, कंपाउंड्स या दो डिफरेंट, अ, रिएक्टेंट गिवन है तो आपके पास मिलेंगे चार प्रोडक्ट। चार क्यों मिलेंगे? ये वाला खुद से करेगा एक सेल्फ, ये वाला खुद से करेगा एक सेल्फ, ये वाला बनाएगा न्यूक्लियोफाइल इस पे अटैक मारेगा थर्ड प्रोडक्ट, ये वाला बनाएगा न्यूक्लियोफाइल इस पे अटैक मारेगा फोर्थ प्रोडक्ट। तो अगर दो डिफरेंट रिएक्टेंट गिवन है, you will get four total number of product. उसमें से दो सेल्फ अल्डोल है और दो क्रॉस अल्डोल अपने पास प्रोडक्ट बनने वाले हैं बेटा। ठीक है, बोलो चल जाएगा। तो अल्डोल के बाद हम चलते हैं कैनिजेरो पे। सर अगर सवाल पैदा होता है अगर मेरे कार्बोनिल कार्बन के अल्फा कार्बन पे एच अवेलेबल नहीं है तो क्या होगा सर? अल्डोल तो नहीं होंगे, होंगे वहाँ पे होने वाली बच्चा। अगर अल्डोल नहीं है तो क्या होगा सर? कैनिजेरो, कैनिजेरो रिएक्शन बेटा वहाँ पे हो जाएगी अगर आपके पास अल्डोल नहीं होगा तो। पर उससे पहले कुछ क्वेश्चन और देख लीजिए आप क्रॉस अल्डोल के। इसमें क्या हो जाएगा, क्रॉस करेंगे तो इसका बनेगा न्यूक्लियोफाइल और एक खुद पे अटैक मार देगा, सेल्फ एक प्रोडक्ट। इसका बने न्यूक्लियोफाइल खुद पे अटैक मार देगा, सेल्फ सेकंड प्रोडक्ट। इसका न्यूक्लियोफाइल इस पे अटैक मारेगा थर्ड, इसका न्यूक्लियोफाइल इस पे अटैक मारेगा फोर्थ प्रोडक्ट। तो यहाँ बनेगा आपके पास चार प्रोडक्ट, और इतना तो मैं उम्मीद कर सकता हूँ कि आप चारों बना लेंगे। ये सवाल आपके NCERT का ही है इसलिए बता रहा हूँ, ट्राई कर लीजिएगा बच्चा, ठीक है।
अब आ जाओ कैनिजेरो पे, जिसमें मैंने कहा था अगर आपके पास अल्फा कार्बन पे एच अवेलेबल नहीं है, ये अल्फा कार्बन ही नहीं है, तो फिर क्या करेंगे सर? अगर अल्फा कार्बन ही नहीं है तो एच का सवाल पैदा नहीं होता, और अल्फा कार्बन है भी तो उस पर अगर एच नहीं है तो भी नहीं हो पाएगा क्या अल्डोल, तो फिर क्या होगा, कैनिजेरो हो जाएगा बेटा। जैसे मान लीजिए ये रहा, क्या अल्फा कार्बन पे एच अवेलेबल है? हाँ है, तो ये तो आपका अल्डोल देगा बेसिक मीडियम में। लेकिन अगर मैं, अगर मैं यहाँ पे अल्फा कार्बन ही गायब कर दूं और अल्फा कार्बन हो भी तो उस पर एच भी ना हो, तो दोनों ही शर्त के अंदर बेटा ये बेसिक मीडियम में कैनिजेरो देगा बेटा। And Cannizzaro is a disproportionation reaction. Cannizzaro is a type of disproportionation reaction. Disproportionation मतलब जिसके अंदर ऑक्सीडेशन और रिडक्शन एक साथ होता है उसको बोलते हैं डिसप्रोपोर्शनेशन रिएक्शन। और कैनिजेरो बेटा उसी का एग्जाम्पल है। तो देख लीजिए ध्यान से आप, क्या ये फॉर्मल्डिहाइड है? क्या ये फॉर्मल्डिहाइड है? अल्फा कार्बन ही नहीं है, अल्फा कार्बन पे एच का सवाल पैदा होता ही नहीं है, तो क्या हो जाएगा सर, एक मॉलिक्यूल का ऑक्सीडेशन कर देंगे आप और किसी एक मॉलिक्यूल का रिडक्शन कर देंगे, because it is an example of disproportionation reaction. क्या बोला मैंने बेटा, Cannizzaro is an example of disproportionation reaction, जिसके अंदर बेटा एक मॉलिक्यूल का ऑक्सीडेशन होता है और दूसरे मॉलिक्यूल का रिडक्शन किया जाता है। तो किसी एक का आप कर देंगे ऑक्सीडेशन, बन जाएगा कार्बोक्सिलेट सॉल्ट, और दूसरे का बेटा कर देंगे रिडक्शन, बन जाएगा आपके पास हाँ अल्कोहल, because aldehyde के रिडक्शन से बनता है अल्कोहल और ऑक्सीडेशन से बन जाएगा कार्बोक्सिलेट सॉल्ट। तो ऑक्सीडेशन भी हो गया, रिडक्शन भी हो गया, so it is an example of disproportionation. अगर अल्फा कार्बन नहीं है या अल्फा कार्बन पे एच नहीं है तो समझ जाइएगा वहाँ से कैनिजेरो बनने वाली है। बेंजल्डिहाइड, फॉर्मल्डिहाइड, इस पे तो कैनिजेरो ही होती है बेसिक मीडियम के अंदर। मीडियम बेसिक चाहिए आपको, एंड यहाँ पे 50% कंसंट्रेशन रहेगी बेस की। सो कैनिजेरो में बेटा अपने पास स्ट्रॉन्ग बेस चाहिए होता है और अल्डोल के लिए हम माइल्ड बेस या वीक बेस भी यूज कर सकते हैं। अब देखिए कुछ क्वेश्चंस अगेन, ये क्या है, हाइड्रोक्सिलामीन, इसमें क्या डाला H plus. Nucleophilic, uh, addition reaction है बच्चों अपने पास, क्या हो जाएगा, यहाँ से H2 और यहाँ से O बाहर निकाल दीजिए, क्या हो जाएगा NOH। हाइड्रोक्सिल अमीन है, क्या बन जाएगा ऑक्साइम, इसको बोलते हैं ऑक्साइम। अभी देखा था ना उस टेबल के अंदर बेटा, ये वही है, यहाँ से बेटा आपके पास ऑक्साइम बन जाएगा। ये भी कर लोगे, यहाँ से H2 और यहाँ से O निकाल दीजिएगा, बाकी ग्रुप जोड़ दीजिएगा, जोड़ दीजिएगा बेटा एज इट इज। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स है अपने पास ऑफ न्यूक्लियोफिलिक एडिशन मैकेनिज्म।
Order of reactivity in nucleophilic addition reaction बेटा, इथेनल, प्रोपेनल, प्रोपेनॉन, ब्यूटेनॉन बेटा। तो बेटा अल्डिहाइड ज्यादा रिएक्टिव होते हैं बजाय कीटोन्स के, ये तो हम जानते हैं। अब अल्डिहाइड में भी कौन सा जिसमें भीड़ कम रहेगी, इथेनल में दो ही कार्बन है, जल्दी रिएक्शन हो जाएगी, इसमें तीन कार्बन है, तो आंसर क्या हो जाएगा, ethanal strongly reactive, then propanal, यहाँ कार्बन की संख्या बढ़ जाएगी, थोड़ी सी हिंड्रेंस आ जाएगी। फिर प्रोपेनॉन में तीन है, इसमें चार है, तो प्रोपेनॉन देन ब्यूटेनॉन। तो कोई भी अल्डिहाइड बेटा किसी भी कीटोन से ज्यादा रिएक्टिव रहेगा टुवर्ड्स योर, uh, क्या बोलते हैं इसको, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन। ठीक, अब आ जाए बच्चों आपके last part of this topic पे, कार्बोक्सिलिक एसिड। बहुत छोटा सा पार्ट है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। कार्बोक्सिलिक एसिड बच्चा, एक तो एक टेबल गिवन है which is very important in your NCERT बच्चा, इसमें कुछ कॉमन नेम गिवन है और इसका आईयूपीएसी नाम भी गिवन है अपने पास, ठीक है। दोनों की बात कर लेते हैं कि कॉमन नेम क्या रहेगा बच्चा अपने पास और इसका आईयूपीएसी नाम क्या रहेगा बच्चा। एक कार्बन है, क्या बोलेंगे इसका, मिथानोइक एसिड। इसका कॉमन नेम क्या है, फॉर्मिक एसिड। दो कार्बन के लिए क्या बोलते हैं, acetic acid, that is ethanoic acid. तो निकाल लोगे, दो तीन बातें बता रहा हूं कि ये सक्सिनिक एसिड याद कर लीजिएगा आप, ऑक्जेलिक एसिड याद कर लीजिएगा, ये दो, बाकी एक ये एडिपिक एसिड याद कर लीजिएगा जिसमें छह कार्बन आ जाते हैं, चार पाँच छः, ठीक है। एक नज़र मार लीजिएगा, मैं ये नहीं कह रहा कि क्वेश्चन यहीं से बनने वाला है, नेमिंग पूछेगा आपसे, बट एक नज़र मार लोगे, कुछ कॉमन नेम स्पेशली आपको याद रहेंगे तो आप सवाल जल्दी बना पाएंगे, ठीक है। मतलब मैं कोई टॉपिक छोड़ना नहीं चाहता कि सर आपने नेमिंग वाली बात नहीं की, मैं नेमिंग वाली बात कर दी है, जो इसको इस, इस पर टाइम लगा तो मैं टाइम लगा चुका हूँ। It is not much important कि आप इसकी नेमिंग करने बैठेंगे अभी, बिकॉज एसिड्स की नेमिंग बड़ी सिंपल होती है, कोई भी कर ले जाएगा उसको। स्टिल एक बार देख लीजिएगा, मतलब दिखा दिया मैंने आपको ताकि आपको फीलिंग ना हो कि सर ये क्या कर दिया। अब प्रैक्टिस कर लीजिए आप, आईयूपीएसी नाम बताइए इनका, इसका नाम बताइए आप, सोल्यूशन बताओ, इसका नाम बताइए सर। देखिए ध्यान से, हाँ बताओ, इसको वन तो कर नहीं पाएंगे sir, cyclic chain will be the main chain sir, तो यही हमारी मेन चेन रहेगी sir. One two three four five, two पे मिथाइल है तो two methyl cyclopentane carboxylic acid, oic नहीं आएगा, कार्बोक्सिलिक आएगा, बिकॉज कार्बोक्सिलिक क्यों आएगा, बिकॉज वो कार्बन काउंटेबल नहीं है। सेम लॉजिक, कार्बल्डिहाइड आ रहा था ना बिना कार्बन काउंटेबल का, तो वैसे कार्बोक्सिलिक एसिड नाम आ जाएगा इसका। क्या हो जाएगा इसका नाम, two methyl cyclopentane carboxylic acid, वो ठीक है। इसका ये तो कर ही लोगे यार, वन टू थ्री, ये मेन कार्बन चेन है, तो थ्री पे क्या है? Phenyl, three phenyl propanoic acid, one two three, three phenyl propanoic acid. ठीक है, बोलो अब चले कुछ प्रिपरेशन करें, कैसे बनाया जाएगा आपका Carboxylic एसिड। मैंने कहा था Carboxylic एसिड बनाना है तो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट लेना पड़ेगा आपको। अगर मैं उसी अल्कोहल में डाल देंगे बेटा स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट तो सीधा आपको मिल जाएगा Carboxylic एसिड। अगर आप यूज करते बेटा पीसीसी, पीडीसी वगैरह तो आपको मिलता अल्डिहाइड या कीटोन। चूंकि आपने स्ट्रॉन्ग एजेंट यूज किया है तो आपको डायरेक्टली मिल जाएगा Carboxylic एसिड। तो ये बहुत बेसिक तरीका है अल्कोहल से बनाने का बच्चा। ये तरीका इंपॉर्टेंट है, exam में पक्का से आएगा, पहले बता रहा हूं। From hydrocarbon, from alkyl benzene. यहां पे एक सी एच थ्री है, डाल दिया आपने के एम एन ओ फोर, ठीक है, वो सी एच थ्री बन जाएगा सी ओ ओ एच। सर यहाँ पे तीन तीन सी एच थ्री क्या हो जाए, कितनी भी बड़ी चेन हो, क्या बोला मैंने, कितनी भी बड़ी चेन हो कार्बन की, आपको सिर्फ बेंजोइक एसिड ही मिलेगा। बहुत इंपॉर्टेंट है कन्वर्जन्स के लिए। कितनी भी चेन हो, एक मिथाइल हो या पचास कार्बन की चेन हो बेटा, आपको केवल और केवल मिलेगा एक कार्बन का, that is benzoic acid. तो यहाँ पे तीन कार्बन हो, दस कार्बन हो या एक कार्बन हो, आपको सिर्फ और सिर्फ मिलेगा योर आइडियल बेंजोइक एसिड। बहुत इंपॉर्टेंट है, काफी काम में आता है बच्चा ये। अब देखिए कुछ मेथड और भी हैं, नाइट्राइल्स एंड अमाइड्स, कि साइनाइड से आप कैसे बनाएंगे आपका Carboxylic एसिड बना लेंगे भैया। अगर साइनाइड है बच्चा तो साइनाइड बेटा एसिडिक मीडियम में या बेसिक मीडियम में इसका आप ऑक्सीडेशन करेंगे, इसका आप रिएक्शन करेंगे तो यह आपका एसिड के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। अमाइड है तो अमाइड तो बेटा पहले से ही कार्बोक्सिलिक डेरिवेटिव होता है, अमाइड तो पहले से उसका डेरिवेटिव होता है। तो अमाइड को आप सिंपली थोड़ा सा H plus के अंदर हीट कर देंगे तो ये ऑटोमेटिकली कन्वर्ट हो जाएगा आपका Carboxylic एसिड में। तो साइनाइड से आप बना सकते हैं एसिड, अमाइड से आप बना सकते हैं एसिड। ये सारे कन्वर्जन में खूब काम आने वाले हैं। exam में आता है कि C S three C N था, बताओ क्या करेंगे, इसमें डाल देंगे H plus और गर्म कर देंगे, या डाल देंगे ओ एच माइनस, कुछ नहीं है, सी एन की जगह आ जाएगा सी ओ ओ एच, वहां से वो अमोनिया बन के बाहर निकल जाएगा एन एच थ्री वाला पार्ट, ठीक है। तो ये थोड़ा सा कन्वर्जन बेटा आपके काम आएगा, ये छोटे मोटे स्टेप्स आपको पता होने चाहिए। अब एक और शानदार इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, कौन सी, फ्रॉम ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। इसके साथ भी आप बना सकते हैं Carboxylic एसिड। कैसे, CO2 के अंदर बेटा carbon is electrophilic in nature because this oxygen is more electronegative. अगर आपके पास, तो अगर बेटा आपके पास, अगर आपके पास बेटा ये जो कार्बन है, अगर बेटा आपके पास कार्बन इलेक्ट्रोफिलिक है तो इस पे जो आर माइनस है ये अटैक करेगा एज न्यूक्लियोफाइल, बॉन्ड शिफ्ट कीजिए और आपको दिख गया होगा अपना मसाला, इसको पानी पिला दीजिए। पानी पिला देंगे तो आपको अपना एसिड ऑब्टेन हो जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है कि CO2 gas के साथ भी using RMgX, using Grignard reagent we can form carboxylic acid या कार्बोक्सिलिक कंपाउंड। डन है। ये सब सिंगल स्टेप की रिएक्शन है, एज इट इज याद करनी पड़ेंगी आपको। You can take some more examples. आप आर के जगह पे सी सी लिख के कोई एग्जाम्पल फ्रेम कर सकते हैं, पर concept will remain same. Next है बच्चा from acyl halide, from acyl halide, इससे भी कर लीजिएगा। सपोज आपके पास ये है आर सी ओ सी एल, इसमें डाल दीजिए पानी, थोड़ा सा ओ एच डाल दीजिए, बेसिक मीडियम कर दीजिए, क्या हो जाएगा, सी एल बाहर हो जाएगा। सी एल और एच बाहर हो जाएंगे, क्या बनेगा, एच सी एल, साथ में क्या बनाएगा, R C O O H. Done. अब आपका शायद पेन चलने लग गया होगा ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में, अगर आप मेरी वीडियोस फॉलो कर रहे हो तो, वरना बच्चे का पेन नहीं चलता ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में। सर कहाँ अटैक मार दिया, कहाँ बॉन्ड शिफ्ट कर दिया, वो बेटा सीखोगे, मेरे बोलने से कभी आने वाला कि जब यहाँ अटैक मार दो बॉन्ड शिफ्ट क्यों करेगा, वो फिर आप धीरे धीरे आपका हैबिट बन जाएगी ये बॉन्ड शिफ्टिंग की, बॉन्ड मतलब इसको बोलते हैं पेन चलना। ऑर्गेनिक में पेन चलना इंपॉर्टेंट है बच्चा, वो चलता नहीं बच्चों का, वो बहुत रट्टा मारने चले आते हैं। याद करो लेकिन थोड़ा सा देख लो कि यार हाँ यहाँ अटैक हुआ होगा, ये न्यूक्लियोफाइल है, ये इलेक्ट्रोफाइल है, थोड़ा सा बेसिक पता होना चाहिए। उम्मीद कर रहा हूँ कि आप क्लासेस कर रहे हैं बच्चों, मेरा वन शॉट कर रहे हैं तो आपको एटलीस्ट ये थोड़ा बेसिक आ गया होगा, ठीक है। चलिए, और वैसे बोर्ड के लिए बहुत टाइम है बेटा, खूब प्रैक्टिस करेंगे अच्छे तरीके से, चिंता मत करो। एस्टर में डालो पानी, क्या बनेगा, एस्टर में डालेंगे पानी तो हो जाएगा हाइड्रोलिसिस, एस्टरिफिकेशन, बनेगा एसिड और अल्कोहल। ये तो कई बार कर चुके हैं, लास्ट चैप्टर में भी किया था इसको। क्या बनेगा, एसिड बन जाएगा और C two H five O H बन जाएगा वहां से। एस्टर्स को पानी पिलाने से एसिड और अल्कोहल बन जाते हैं, and this reaction are reversible. Right, chemical reactions, butane one ol to butanoic acid. बताओ मुझे ब्यूटेन वन ऑल से ब्यूटेनोइक एसिड बनाना क्या करेंगे, अल्कोहल से बनाएंगे एसिड, डाल दो केएमएनओ4, खत्म खत्म, सिंगल स्टेप काम हो जाएगा। बेंजाइल अल्कोहल से बनाएंगे फिनाइल इथेनोइक एसिड, बताओ कैसे बनाएंगे। ये रहा बेंजाइल अल्कोहल, आप ध्यान से देखिए कि ये रहा आपके पास बेंजाइल अल्कोहल, इससे बनाने को बोला है आपका फिनाइल इथेनोइक, इथेनोइक मतलब दो carbon, ethanoic acid, one two two पे फिनाइल हो जाएगा।
फिनाइल इथेनोइक एसिड, देख लीजिए, इससे मुझे ये चीज बनानी है अपने पास। ये बोला ना अपने पास बेंजाइल अल्कोहल से बनाइए phenyl ethanoic acid, this is phenyl ethanoic acid. सबसे पहले मुझे देखिए, अगर मैं देख पा रहा हूं, ध्यान से समझ पा रहा हूं, तो मुझे एक कार्बन को यहां इंक्रीज करना पड़ेगा। मुझे यहां से यहां जाना है, हो सकता है मैं सिंगल स्टेप में जाऊं या मैं मल्टीपल स्टेप भी यूज कर सकता हूं। ऐसा नहीं कि आपको सिंगल स्टेप में कन्वर्ट करना है, you can take multiple steps also. पर मुझे देख पा रहा हूं कि भाई यहाँ पे एक कार्बन, यहाँ पे दो कार्बन है, तो कोशिश पहले ये करनी है कि एक कार्बन को इंक्रीज किया जाए। अगर एक कार्बन इंक्रीज कर दूंगा तो मेरा काम बन सकता है। अब अल्कोहल में क्या करें कि एक कार्बन इंक्रीज कर दे, सोचना पड़ेगा, बताओ क्या करेंगे। अल्कोहल है, वहां पे एसिड बनाना, यही तो कन्वर्जन exam में आ रहे हैं अभी। ये आपके NCERT का तो सवाल दिया हुआ है मैंने आपको। अब कार्बन बढ़ाने के लिए क्या-क्या ऑप्शन आपके पास अवेलेबल हैं, क्या-क्या ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल हैं। या तो आप यहां से OH रिमूव करें किसी तरीके से और फिर किसी कार्बन सोर्स को आप यहाँ ऐड कर सकते हैं, और फिर उस कार्बन जो आपने ऐड किया तो उसका फर्दर हम कुछ करके उसको एसिड में कन्वर्ट कर सकते हैं। ये तरीका भी ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल मैं इसमें डालता हूं क्या, H plus, क्या डाला मैंने इसमें, H plus, और डाल दिया इसके अंदर बेटा बच्चा मैंने Cl2, या सिंपल ये याद आ रहा आपको, ROH plus PCl3 और SOCl2, याद आया कुछ चैप्टर वन? हाँ सर, क्या बनेगा, अल्काइल हैलाइड। तो ऐसे कर ले, सोचना पड़ेगा बच्चा। आप सोचते हो सर एकदम से देख के आ जाए, देख के तो बेटा किसी को नहीं आने वाला। मुझे भी, मुझे भी सोचना पड़ेगा, टू बी ऑनेस्ट मुझे भी सोचना पड़ेगा क्या करेंगे भाई। मैं तो रट्टा मार के आता हूँ कि ये कराएंगे ये कराएंगे, नहीं, स्पॉन्टेनियस है बेटा सब कुछ, एवरीथिंग इज स्पॉन्टेनियस। अपने आप देख लें क्लास में क्या होने वाला है, ताकि आपको ये लगे कि हाँ यार सोचना कैसे। मैं ये नहीं चाहता कि आपको ये फील हो कि सर आपको तो पता था आंसर। सोचना पड़ेगा बच्चा कि यहाँ से OH हटाना जरूरी है। अब OH हटा के वहां पे कोई ग्रुप लगाना जरूरी है, बिकॉज OH से कैसे बनाएंगे एसिड, और बनेगा भी तो उसमें एक कार्बन बढ़ाना भी है। तो मेरा मेन मकसद है कार्बन इंक्रीज करना। तो इसमें डाल दीजिए आप SOCl2 या PCl3, उससे क्या बन जाएगा सर, उससे बन जाएगा CH2Cl, benzyl chloride बन जाएगा सर। पर कार्बन तो इंक्रीज नहीं हुआ ना सर, आपने कहा था कार्बन इंक्रीज करना है, अब हो जाएगा बेटा। अब इसमें डाल दे बेटा KCN, कौन सी रिएक्शन है ये? अच्छा, nucleophilic substitution reaction, nucleophilic substitution reaction में सीएन अटैक मारेगा, सीएल बाहर निकल जाएगा, सीएन अटैक मारेगा और सीएल बाहर निकल जाएगा। ठीक है, क्या बन जाएगा? सी एच टू सी एन बन जाएगा। अरे सर याद आ गया। और सी एन को क्या करें कि ये बन जाए, सी एन को सर आप एसिड में कन्वर्ट करना चाहते हैं, एच प्लस दीजिएगा या ओ एच दीजिएगा और अच्छे से गर्म कर दीजिएगा। अभी जस्ट कन्वर्ट किया था लास्ट टाइम पे, जस्ट अभी स्टेप किया था कि सी एन से एसिड कैसे बनाएँगे, सम बेसिक हाइड्रोलिसिस करेंगे, गर्म कर देंगे, हो जाएगा। तो यहाँ से यहाँ जाने में तीन स्टेप अभी मेरे दिमाग में थे, आपको बताया मैंने। ऐसे ही करना आपको exam में, दो स्टेप तीन स्टेप यूज करते हुए। अब ये एकदम से नहीं आएगा, मैं फिर बता रहा हूँ। एक तो एसी बड़ा यार ठंडा करता है यार, सर आप बार बार कैमरे के पास क्यों आते हैं? अरे वो एसी बंद करता हूँ यार, तबीयत खराब हो जाएगी फिर ये एसिड का कौन बनाएगा बैठे बैठे यहाँ पे। समझ में आ गया? यानी कि कन्वर्जन करते वक्त आपको बहुत सारी बातों को चेक करना है। इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि कन्वर्जन में हाथ कभी डालो तो पूरा ऑर्गेनिक कवर हो जाए आपकी, या आपको पहले के चैप्टर भी आते हो, ठीक है, बिकॉज कोई स्टेप मैं पहले से यूज कर सकता हूँ या आप भी कर सकते हैं। और ऐसा नहीं कि इसका ये तरीका है, इसके और तरीके भी हो सकते हैं। एक रिएक्शन को कन्वर्ट करने के तरीके बहुत सारे हो सकते हैं, ठीक है, बट जो आपको सूटेबल लगे, जो आपके दिमाग में है, वो आपको वो करना है। Cyclohexene to hexane one six dioic acid, cyclohexene, cyclohexene ये रहा, इसे क्या बनाना है? Hexane, okay okay, one six dioic acid, एक दो तीन चार एक, ये रहा, एक दो तीन चार पाँच छः, हेक्सेन वन सिक्स डाइओइक, समझ गए, देख लीजिए आप, यानी कि one two three four five six, hexane one six dioic acid, इससे आपको ये बनाना है, बन जाएगा, बन जाएगा। कैसे बनेगा सर? ये रिंग है वो ओपन चेन है, तोड़ दो क्या? अरे इसको बॉन्ड को तोड़ो भाई, और क्या तोड़ोगे? ओजोनोलाइसिस कीजिए, याद आया? ओजोनोलाइसिस कीजिए, ओजोनोलाइसिस कीजिए, उससे क्या हो जाएगा? यहाँ बनेगा अल्डिहाइड, यहाँ बनेगा अल्डिहाइड, रिंग खुल जाएगी, और अल्डिहाइड का तो ऑक्सीडेशन करोगे तो एसिड तैयार हो जाएगा। यानी जैसे ही आपने ओजोन डाला, यहाँ से मामला गर्म है, यहाँ से क्या हो जाएगा, ये रहा एक अल्डिहाइड वाला पार्ट, ये रहा दूसरा अल्डिहाइड वाला पार्ट, और क्या कर देंगे, अल्डिहाइड से क्या बनाएँगे, एसिड। जनता जानते क्या करना है, नीयत साफ होनी चाहिए। हाँ वो तो हमारी साफ है ही, अरे उस सेंस में नहीं कह रहा मैं, मतलब सोच, सोचना है कि भाई मुझे आता है, है ना। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में आप यही नहीं सोच पाते कि यार मुझे आता है। अब मैंने यहाँ तीन क्वेश्चन करवाए, आपसे एक ही बना इनमें से, मुझे पता है पहला वाला, वो भी देख के बनाया होगा, कोई नहीं जो करवाया वो तो याद कर लो। जब मैं आपके समय में था तो मेरे साथ भी ये होता था कि यार मैडम कर देती है, रट्टा, रट्टा मार के है कि मैडम रट्टा मार के नहीं आई है, उसने छह बार किया है इसको पहले, उसको स्टेप्स पता है। आज मुझे, मैं उस जगह पे आ चुका हूँ, कल आप इस जगह पे आ जाएंगे। तो प्रैक्टिस वाली बात है बेटा, जितने बार देखोगे ना याद हो जाएगा आपको, ठीक है। चलिए, तो जो इंपॉर्टेंट है मैं स्ट्रेस कर रहा हूं, आप समझ रहे हो मेरी बात को। अब कुछ केमिकल रिएक्शंस बेटा, कि एसिड कितना एसिडिक स्ट्रेंथ होगी बेटा, तो भाई एसिड एसिडिक तो होगा ही, डालेंगे Na plus क्या बन जाएगा, सॉल्ट बन जाएगा, और H plus का बन जाएगा H2 gas. Acidic H है ना, तो बे-, अ, किसी मेटल के साथ H2 gas evolve कर देगा, यहाँ भी सॉल्ट बन जाएगा, और ये सोडियम बाइकार्बोनेट है तो यहाँ क्या बन जाएगा अपने पास, सॉल्ट बनेगा। सोडियम बाइकार्बोनेट के अंदर होता है CO2, वो आपको नजर आ जाएगा because this is carbonic acid. ये क्या है, कार्बोनिक एसिड है, and carbonic acid is weaker than carboxylic acid. Carbonic acid से कोई भी स्ट्रॉन्गर एसिड होगा मार्केट में तो वो कार्बोनिक में से CO2 gas बाहर निकाल दे। अच्छा, पानी, पानी भी तो है, ये पानी और CO2 gas का मिक्सचर तो है, पानी plus CO2 is carbonic acid. Any acid stronger than carbonic acid will liberate CO2 gas from that given carbonic acid. Good sir, good. Now do some question, compare acidic strength. तो कंसेप्ट क्या है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप रहते हैं तो एसिडिक स्ट्रेंथ बढ़ती है, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप रहेंगे तो एसिडिक स्ट्रेंथ कम हो जाती है। NO2 is a strong electron withdrawing group, minus M से खींच रहा है, माइनस आई से खींच रहा है, स्ट्रेंथ काफी ज्यादा हो जाएगी। इसमें ये तो बेसिक है, इसमें कुछ भी नहीं लगा रखा आपने। OCH3 बेटा ये दिक्कत करेगा, ये प्लस एम है और माइनस आई है, यानी कि इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग है, स्ट्रेंथ कम कर देगा, ये विड्रॉइंग है। तो आंसर क्या हो जाएगा, थ्री देन टू देन वन, सबसे अधिक ये, फिर नॉर्मल, फिर ये वाला। <coughs> नेक्स्ट बच्चा बात करते हैं फॉर्मेशन ऑफ एनहाइड्राइड बेटा। जो आपके पास होता है बेटा कार्बोक्सिलिक एनहाइड्राइड, वो बनता है कार्बोक्सिलिक एसिड से ही। उसके अंदर दो मॉलिक्यूल मिल जाते हैं और वाटर बाहर निकाल देंगे तो वहां से कार्बोक्सिलिक एनहाइड्राइड मिल जाता है। ये रहे दो मॉलिक्यूल, गर्म करेंगे यहाँ से तो मामला बनना स्टार्ट हो जाएगा। देखो ध्यान से आप, ये रहा आपके पास एक मॉलिक्यूल ऑफ Carboxylic Acid और ये रहा आपके पास दूसरा मॉलिक्यूल ऑफ Carboxylic Acid. यहां से वाटर बाहर निकाल दोगे तो आपको मिल जाएगा एनहाइड्राइड, कार्बोक्सिलिक एनहाइड्राइड। यहां से वाटर बाहर निकाल दोगे, वाटर मतलब OH यहां से H यहां से, OH यहां से H यहां से घुमा के चेक कर लीजिए, इसको मैं घुमा देता हूँ यहाँ पे, इसको आप यहीं घुमा लीजिए, आपको बेटर फील हो जाएगा। देख लीजिए बच्चा, तो यहाँ से आपने निका-, निकाला OH, यहाँ से निकाला H आपने, तो ये वहां से पानी बाहर निकल गया, बाकी जोड़ दीजिए एसिड, ठीक है। इसके लिए क्या डालेंगे इसमें, इसमें डालेंगे P two O five, and P two five, P two O five is a dehydrating agent, ये पानी निकालने काम आता है। पी टू ओ फाइव या P four O ten is a good dehydrating agent, जो पानी एब्जॉर्ब कर लेगा तो पानी निकाल लेगा वहां से, ठीक है। ओके सर, एस्टेरिफिकेशन कर लोगे, एसिड प्लस अल्कोहल क्या बनता है, एस्टर बनता है सर। अभी देखा तो था सर ये, तो मैं कहता रहा हूँ अब, अब चीजें उल्टी होने लग गई हैं, अब चीजें उल्टी होने लग गई हैं। पहले हमने एसिड बनाया था, अब एसिड से हम कुछ कुछ बना रहे हैं, तो थिंग्स आर रिवर्स्ड। इसमें देखो क्या होगा, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। एसिड में डालेंगे बेटा क्या, P C L five, P C L three या S O C L two, काफी इंपॉर्टेंट है। यहां से बेटा कुछ नहीं होने वाला, simple C O C L, C O C L, acid halide बनाने का बेस्ट तरीका है ये। जहां पे एसिड होता है और आपको उस एसिड को आर सी ओ सी एल बनाना हो, सी ओ सी एल ग्रुप में कन्वर्ट करना हो, एसिड ग्रुप में कन्वर्ट करना हो, एसिड हलाइड ग्रुप में कन्वर्ट करना हो, तो आप डालेंगे एस ओ सी एल टू, नहीं तो पी सी एल थ्री, नहीं तो पी सी एल फाइव। तो R C O H plus P C L five. For example, for example आपके पास ये आ जाए C H three, C H three, C O C L, समझ आ गया? ये काफी इंपॉर्टेंट अगेन फॉर कन्वर्जन पर्पस। अब दो तीन बातें यहां और ध्यान दीजिएगा। अब बात कर रहे हैं शायद अमाइड के बारे में। जी हाँ, जी हाँ। एसिड प्लस अमोनिया क्या बनेगा बेटा, अमाइड बनेगा। एसिड प्लस अमोनिया अमाइड बनता है, एसिड प्लस अमोनिया अमाइड बनता है। और अमाइड में हीट कर दोगे, अमाइड में हीट कर दोगे, अमाइड को बेटा स्ट्रॉन्ग हीट कर दोगे तो क्या हो जाएगा, एसिड प्लस, अच्छा बीच में ए बना रखा है ना, ठीक है, स्टेप बाय स्टेप देख लेते हैं फिर। स्टेप बाय स्टेप क्या रहेगा बेटा, एसिड है, जो कि खुद एसिडिक मीडियम, एसिडिक की तरह काम कर रहा है, एज एसिड काम कर रहा है। अमोनिया क्या होता है? बेस होता है। अमोनिया बेसिक गैस है, ये बेस है और ये एसिड है, क्या बनेगा? सॉल्ट बन जाएगा सर। क्या बनेगा? सॉल्ट बन जाएगा सर। क्या बन जाएगा बेटा? सॉल्ट बन जाएगा सर अपने पास। यहां से बन जाए अपने पास सॉल्ट, NH4 positive. यहां से NH3 ये बेटा अटैक करेगा वहां से, यहां से अपने पास सॉल्ट बन जाएगा बच्चा अपने पास। इसको स्ट्रॉन्ग हीट करेंगे बच्चा अपने पास, इसको स्ट्रॉन्ग NH3 होगा, सॉरी NH3 positive. इसको बेटा स्ट्रॉन्ग हीट करेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ से अमाइड बन जाएगा। क्या बन जाएगा? अमाइड। और अमाइड के अंदर बेटा आप डाल सकते हैं H plus या OH माइनस, then further heat करेंगे दोबारा से मिल जाएगा आपको Carboxylic Acid. हालांकि वो कर नहीं रखा, सिर्फ हीटिंग कर रखी है, तो अमाइड पर स्टॉप करना पड़ेगा अपने को। इधर क्या रहेगा? एसिड है, अमोनिया है, बनेगा सॉल्ट, बनेगा salt, O minus N H four positive, बनेगा salt, O minus N H four positive, salt बन जाएगा बेटा। जैसे यहाँ सॉल्ट बना हुआ है, अरे ओ कहाँ गया? O minus N H four, N H four positive. कैसे याद करेंगे सर इसको? अमोनिया क्या बेस है ना, बेस क्या करता है? बेस खाता है H plus को, अमोनिया प्लस एस एच प्लस क्या बनेगा? एन एच फोर पॉजिटिव बनेगा, और O minus बचा रहेगा तो O minus N H four positive. तो इस प्रकार से आपको सॉल्ट एज्यूम करना है। ये बन गया, ये आपका ए बन गया, ठीक है। इसको हीट करेंगे, करो हीट, कोई दिक्कत नहीं है। क्या बन जाएगा? अमाइड। अमाइड, इसका नाम क्या है? इसका नाम बताओ पहले। इसका नाम है थैलिक एसिड, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है थैलिक एसिड। तो इसका जो अमाइड है उसका नाम क्या होगा? थैलामाइड। थैलामाइड है, थैलामाइड। अच्छा नहीं लगा ये सर? अच्छा लग रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। नहीं मुझे पता आपको अच्छा नहीं लग रहा, वापस से स्ट्रॉन्ग हीटिंग कर दीजिए। अच्छा तो है नहीं, अच्छा नहीं है, स्ट्रॉन्ग हीटिंग करते हैं, वापस स्ट्रॉन्ग हीटिंग करते हैं। क्या हो जाएगा यहाँ से हीटिंग करेंगे तो यहाँ से NH2 और यहाँ से एक H निकल जाएगा, अमोनिया गैस बाहर हो जाएगी। अच्छा, स्ट्रॉन्ग हीटिंग करने पे थैलामाइड बन चुका है, इसको वापस स्ट्रॉन्ग हीटिंग करेंगे तो फिर यहाँ से आपका जो बनेगा वो आपको अच्छा लगेगा।
सर ऐसी बात नहीं है, अच्छा वो भी था सर, नहीं यार वो कहाँ अच्छा था, अब जो बनेगा ये अच्छा है, देखो कितना प्यारा है। इसका नाम क्या है? इसका नाम क्या था? थैलामाइड। इसका नाम क्या है? थैलीमाइड हो जाएगा, क्यू टू सी ना, थैलीमाइड। सिर्फ इस पर फोकस कर रहे हैं, मतलब एक इंपॉर्टेंट तो नहीं है। अच्छा तुम लोग मेरी बात पकड़ने लगे हो अभी, हाँ इंपॉर्टेंट है किसके लिए? नेक्स्ट चैप्टर के लिए, अमीन्स चैप्टर के लिए। अमीन्स में एक रिएक्शन आएगी जहाँ ये आपका ये वाला चीज़ आपका यूज़ किया जाएगा, इसलिए मैं यहाँ फोकस कर रहा हूँ, स्ट्रेस कर रहा हूँ। थैलिक एसिड है, डाला अमोनिया, सॉल्ट बना, हीटिंग की, थैलामाइड बना, मजा नहीं आया, फिर हीटिंग करेंगे अमोनिया गैस बाहर हो जाएगी, बन जाएगा थैलीमाइड। थैलीमाइड, थैली वाला थैलीमाइड और थैला वाला थैलामाइड, समझ जाना प्लीज, ठीक है। चलिए बहुत हो गया सर, बहुत देर से आप एसिड बना रहे हैं, अब एसिड से कुछ करते हैं ऐसे, ठीक है। एसिड पकड़ लेते हैं, पकड़ लिया आपने एसिड, एसिड को रिड्यूस करते हैं बच्चा। मैंने कहा था लास्ट चैप्टर के अंदर भी lithium aluminium hydride is a strong D strong reducing agent, वो एसिड को भी अल्कोहल में कन्वर्ट कर देगा। वो रहा देखो lithium aluminium hydride R C H two H, इसको हमने डिटेल में पढ़ रखा है अल्कोहल फिनोल ईथर्स के अंदर। अगर आप मार्केट में ये अवेलेबल ना हो तो आप यूज करेंगे डाइबोरेन बी टू एच सिक्स। जी हाँ, बी टू एच सिक्स भी एसिड को अल्कोहल में कन्वर्ट कर देता है, प्लीज याद कर लीजिएगा, कई बार exam में आ चुका है, बच्चा भूल जाता है अरे बी टू एच सिक्स कहाँ से आ गया, ये तो यहाँ किसी काम का ही नहीं, काम का है। B two H six acid को अल्कोहल में कन्वर्ट करता है, एज इट इज आपको याद होना चाहिए। एक है क्लास इलेवेंथ की reaction Kolbe's electrolysis, soda lime decarboxylation, ये रही सोडा लाइम, सोडा ये लाइम, सोडा लाइम डीकार्बोक्सिलेशन, कि Carboxylic एसिड से सी ओ टू गैस बाहर निकाल देंगे तो अल्केन बन जाएगा। अच्छा फॉर एग्जाम्पल, तुम सब जिंदा तो हो ना, कहीं खत्म तो नहीं हो गए? ये सोडियम का कार्बोक्सिलेट सॉल्ट है बच्चा, इसमें डालेंगे soda for sodium hydroxide, lime for quick lime, heating कर देंगे तो क्या हो जाएगा, सी ओ टू गैस बाहर निकल जाएगी और सिर्फ बेंजीन आपका रहेगा, देख लीजिए आप। तो किस कभी कभी आपको अगर बेंजोइक एसिड से, बेंजोइक एसिड से बेंजीन बनाना हो, दिमाग में सेट होना चाहिए soda lime decarboxylation, again for good for conversions. ये चैप्टर बेटा खूब कन्वर्जन्स में काम आता है, मैं फिर बता रहा हूं आपको।
एक रिएक्शन है, इस रिएक्शन का नाम है H V Z reaction, full form Hell Volhard Zelinsky reaction. It is name of scientist Hell Volhard Zelinsky reaction. ठीक है, चलिए गुड सर। इसमें क्या रहेगा फिर अपने पास? इसमें बेटा ये जो अल्फा कार्बन है, दिख रहा है ये ग्रुप के साइड में जो कार्बन क्या होता है, ये अल्फा कार्बन, इस पे एक एच अवेलेबल है, हाँ सर है, बस। तो जहां पे बेटा ये एच अवेलेबल है ना, वहां पे आपका वो हेलोजन आ जाएगा। इसको बोलते हैं हेल-, अल्फा हेलोजनेशन, लिखा हुआ है ना हेलोजनेशन बेटा। तो एच वी जेड के अंदर बेटा क्या होता है, एच वी जेड के अंदर अल्फा कार्बन पे एक एच हट जाता है और वहां पे कोई हेलोजन आके जुड़ जाता है। इसका नाम है H V Z, Hell Volhard Zelinsky reaction. कभी-कभी exam में आ जाती है, पहचाना इंपॉर्टेंट है, पहचान नहीं पाते बच्चे इसको। अब लास्ट में वही घिसा पिटा रिएक्शंस, कौन सी, इलेक्ट्रोफिलिक, जो हर चैप्टर के लास्ट में आती है कि इलेक्ट्रोफिलिक कर दो, ये कर दो, वो कर दो। तो ये क्या है, ये तो नाइट्रेशन है सर, कहाँ जाएगा बताओ सर। सी ओ एच एक इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, तो उसके मेटा पे जाएगा इनकमिंग इलेक्ट्रोफाइल। अच्छा जी हाँ, बेंजोइक एसिड लेंगे, इसमें डाल लेंगे B R two F E C H, यही तो बेंजोइक एसिड है, क्या बनेगा, ब्रोमिनेशन करेंगे, कुछ भी करो बेटा, कोई भी इलेक्ट्रोफाइल है तो वो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप के हमेशा कहाँ जाता है, मेटा पे ही जाता है, हमेशा मेटा पे ही जाता है। किस पे जाता है, हमेशा मेटा पे ही जाता है। कंपेयर एसिडिक नेचर, ये एक एसिडिक एसिड है और ये फ्लोरो एसिडिक एसिड है, ज्यादा स्ट्रॉन्ग कौन है, फ्लोरो वाला स्ट्रॉन्ग है sir, because fluorine is a good electron withdrawing group. एक फ्लोरो है इसमें, एक क्लोरो है, बताओ क्या होगा, फ्लोरो का माइनस है ज्यादा होता है बजाय क्लोरो के, तो फ्लोरो वाला ही यहाँ स्ट्रॉन्गर है। अच्छा इन दोनों में बताइए, यहाँ सी एच थ्री है सर और यहाँ पे सी एफ थ्री है, इसका जवाब आप मुझे दे दीजिएगा, या तो इसको वन बोल दीजिएगा कमेंट के अंदर या टू बोल दीजिएगा, तो मुझे बताओगे कि वन और टू में से which is more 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 acidic. तो ये था आपका बेटा aldehyde ketones and carboxylic acid. थोड़ा सा चैप्टर लेंदी है लेकिन ठीक है, मुझे उम्मीद है कि आपको इस चैप्टर में जो काम काम की बातें हैं वो आपके सामने। फिर बता रहा हूँ, इस चैप्टर में ज़्यादा इंपॉर्टेंट है name reactions, aldol, Cannizzaro, Stephen's, Rosenmund reaction, इस प्रकार से इटार्ड रिएक्शन वगैरह। एंड जो बाकी कंसेप्ट मैंने आपको सिखाया था बच्चा, बाकी रिएक्शन जो हैं वो कन्वर्जन्स केमिस्ट्री में बहुत काम आते हैं।
कन्वर्जन में या जो ए बी सी डी वाला क्वेश्चन होता है ना कि ए से बी बना, बी से सी बना, उस टाइप क्वेश्चन में काम आते हैं। तो ट्राई कीजिए कि आप इस चैप्टर को इस वन शॉट से पूरा कवर करें। फिर भी कोई आपको दिक्कत रहे तो आप NCERT को रेफर कर सकते हैं, वैसे नीड नहीं है, आप ये कवर करें और साथ में जो नोट्स हैं उनको आप यूज़ कर सकते हैं, पर नोट्स को आप लेक्चर के बाद यूज़ कर लीजिएगा, पहले मत यूज़ कीजिएगा। हाँ, अगर आपको चैप्टर पहले से आता है तो आप लेक्चर के साथ यूज़ कर सकते हैं उसको, कोई दिक्कत नहीं होगी। सो मिलते हैं नेक्स्ट टाइम पे विद अमीन्स, ठीक है बच्चा। नेक्स्ट नेक्स्ट चैप्टर विल भी आप अपना अमीन्स, और अमीन्स के बाद हम करेंगे बायोमोलिक्यूल्स। अमीन्स में, अमीन्स बहुत छोटा चैप्टर है, वो जल्दी खत्म हो जाएगा, तो ट्राई कीजिएगा कि आप इस वीडियो को पूरा कवर कर लें ताकि आपके तीन chapter haloalkanes, haloarenes, alcohol, phenol ethers and ये चैप्टर खत्म हो चुका हो before next topic that is amine. So मिलते हैं अमीन्स के अंदर। Thank you, bye, take care.